सवाल रहे। कहता है धनात्मक पूर्णांक 60 और 100 के बीच अभाज्य संख्या कितना है। एगो मोबाइल नंबर याद करिए ना, एगो मेरे प्यारे एक मोबाइल नंबर याद कर लो। और देखना इसमें रिंग करके ज्यादा परेशान नहीं करना, मैं बता रहा हूं। एक मैं मोबाइल नंबर दे रहा हूं और इस पे कॉल नहीं करना है, रिंग नहीं करना, नहीं तो बंदा परेशान परेशान हो जाएगा। कहोगे सर क्या मोबाइल नंबर है, तनी दे दो ना। तो देखो लिख लो भाई, चौंतीस बाईस बत्तीस तेईस और इक्कीस। यही देख लो, दस अंक पूरा कि नहीं पूरा जी, तनी देख लो तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, है दस पुर गया, दस पुर गया। अब यहां पर देख लो इसमें कुल मिलाकर के दस डिजिट है, तो ये मोबाइल नंबर याद रखना है, रिंग नहीं करना है, बंदा परेशान हो जाएगा। कहोगे सर मोबाइल नंबर क्या है, इसका मतलब क्या हम नहीं समझ रहे हैं, तो सुन लीजिए ना इसका मतलब क्या है। इसका मतलब क्या है, देखो ई जो होता है ना, ई जो होता है एक से दस के बीच अभाज्य संख्या तीन हो। ई जानते हो क्या बताता है, ई बताता है कि दस, दस से बीस के बीच अभाज्य संख्या क्या है, वो चार गो। ई दो जानते हो क्या बताता है, बीस से तीस तक कै गो अभाज्य संख्या वो बता देता है। ई दो जानते हो क्या बताएगा, बताएगा तीस से चालीस तक कितना अभाज्य संख्या है वो चीज बताएगा। ये तीन क्या बताएगा, चालीस से पचास तक कै गो अभाज्य संख्या है। दो क्या बताएगा कि पचास से साठ तक कै गो है। ई बताएगा साठ से सत्तर तक कै गो है, ये सत्तर से अस्सी तक कै गो है, ये चीज आपका बताएगा। तो यहां पर उम्मीद करते हैं मेरी बात को सारे विद्यार्थी समझ गए। ई क्या बताएगा, लास्ट वाला क्या बताएगा, लास्ट वाला बताएगा कि नब्बे से सौ तक कै गो अभाज्य संख्या है। ठीक है, तो यही मोबाइल नंबर याद रखना है। और हमसे क्या पूछता है देख लो जरा सारे के सारे विद्यार्थी, कहता है कि साठ और सौ के बीच, तो देख लो यहां पर ये हो गया दस तक, ये हो गया बीस तक, ये तीस तक, चालीस तक, पचास तक, साठ तक, साठ तक यहां पर हो गया, साठ तक यहां तक हो गया। तो कह रहा साठ और सौ के बीच कै गो अभाज्य संख्या, तो सिर्फ इतना को जोड़ दो, दो और तीन पांच और दो सात और एक आठ, आठ को आंसर मार दो। क्लियर है भाई? चलिए तो आंसर कर लीजिए, दो और तीन पांच और दो सात और एक आठ। आगे बढ़ते हैं, देखो दस तक, बीस तक, तीस तक, चालीस तक, पचास तक, साठ तक, लेकिन हमसे बोल रहे साठ से आगे और सौ से पीछे के बीच क्या गो अभाज्य संख्या है, तो दो तीन पांच दो सात एक आठ, आठ is the right answer. याद रखिएगा, बहुत कंसेप्ट जबरदस्त हम दिए हैं। आ जा भैया सवाल संख्या चौदह पर आ जाओ प्यारे। देखो कहता क्या है सवाल संख्या, आ जाइए चौवन पे, इसमें से कौन एक अविभाज्य संख्या है। मेरे भाई सब लोग ध्यान दे दो, अविभाज्य संख्या का मतलब वही होता है आपका अभाज्य संख्या। इन नाम बदल बदल के विद्यार्थी को फंसाता है।
होता है ना, नाम बदल बदल के, आईडी बदल बदल के, नंबर बदल बदल के, मोबाइल नंबर बदल बदल के, जैसे लोगों को फंसाता है वैसे नाम बदल बदल के ये फंसा रहा है। अभाज्य संख्या कहने का सेंस क्या है मेरे भाई? प्राइम नंबर आपका है, ठीक है। अब कहता है कि इसमें से कौन प्राइम नंबर है, तो नजर डालो इसमें क्या लिख रहा है, एक से दस में चार गो होता है, हैं देखो तो दो होता है, तीन होता है, पांच होता है, सात होता है, अच्छा चार होता है, एक मिनट शायद थोड़ा मिस्टेक हो गया क्या, चार और तीन होता है, ऐसे होता है। अच्छा इसके बाद देख लो दस और बीस के बीच में क्या होता है भाई, आ, तो ग्यारह हो गया, तेरह हो गया और सत्रह हो गया और उन्नीस हो गया आपका। ओ सॉरी, देखो थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, देखो मोबाइल नंबर ये लिख लेना, आगे जो लिखे हैं ना ये यहां पर चार होगा बस हो जाता है, वो लिखने में मिस्टेक हो गया आपका, ठीक ना। क्या एक जो मोबाइल नंबर के शुरू में खाली तीन नहीं चार बना लीजिएगा। चलो बात खत्म। अब सवाल हमसे यही कहता है, जरा ध्यान दीजिएगा भाई, सवाल क्या कहता है सुनिएगा। कहता है कि अभाज्य संख्या कौन है आपको बताना है। तो आप देखिए आंसर जो है कौन हो जाएगा, सी हो जाएगा। ओके सर कैसे, तो देखो ग्यारह से कट रहा है, ग्यारह से विभाज्यता का नियम लगाइए, दो अल्टरनेट डिजिट के योगफल का अंतर, तो इसको जोड़िए तो कितना होगा दो और दो, अंतर जीरो मतलब ग्यारह से कट जाएगा, तो ये अभाज्य नहीं है। अब फिर देखो अंक को जोड़ो, एक चार पांच एक छह, अंकों का योगफल छह आ रहा है मतलब ये तीन से कट जाएगा, ठीक है, ये भी नहीं होगा, आई भी नहीं होगा, देखो सात से कट रहा है, तेईस सत एक सौ इकसठ, तो जो किसी से कट जाएगा वो अभाज्य थोड़े होगा। एक सौ इक्यासी एक ऐसी संख्या है जो एक और स्वयं के अलावा किसी से नहीं कट रहा है। आगे बढ़ते हैं, खत्म सवाल। लो भैया पचपन नंबर सवाल पे आ जा। देखो मोरे भाई सवाल संख्या पचपन क्या कहता है, सब लोग ध्यान दीजिए। और देखिए सेशन को जो है शेयर करिए सब लोग, एकदम गलत बात है। जल्दी से देखो लाइव की संख्या आप एक हजार क्रॉस करो। मैं बता रहा हूं बहुत मेहनत से मैंने ये बैच लाया है और बिल्कुल फ्री किया है। आपको अगर हम सेवा दे रहे हैं मैथ्स रीजनिंग का, तो आप सारे विद्यार्थी बढ़ चढ़ के भाग लीजिए और लाइव रह करके पढ़ाई करिए, तब हमें भी अच्छा लगेगा और चीजें एक लंबे अंतराल तक आपका चलता रहेगा। मान लेते हैं कि यही लाइव की संख्या कल कुछ था, आज घटा के कुछ कर दोगे, परसों तो चार दिन में पता है कि फिर वही बात हो जाएगी, तो फिर इतना मेहनत हम क्यों करेंगे। तो हर अगले दिन पिछले दिन के कंपैरिजन में बढ़ना चाहिए। लाइव की संख्या एक हजार पार करो तो एक और जो है हम कुछ आपके लिए विशेष लाएंगे, ठीक है, एक और कह सकते हैं आपके लिए कुछ विशेष लाएंगे, है ना, धमाकेदार आपका कुछ विशेष लाएंगे। एक हजार प्लस कल आज है ना उनसे कर देते हैं। सुनिए, कहता है पचपन में कि निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी ट्विन प्राइम की एक जोड़ी है। सबसे पहले ये देखो ट्विन प्राइम क्या होता है, ट्विन प्राइम क्या होता है जरा लिखिए। तो यहां पर देख लो, ट्विन प्राइम का मतलब होता है दो अभाज्य।
संख्या, दो अभाज्य संख्या जिनमें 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 दो का अंतर हो। क्या भाई? दो का अंतर हो। नोट कर लीजिए सब लोग। ट्विन प्राइम नंबर क्या है? तो दो अभाज्य संख्या है जिसमें दो का अंतर हो। तो आंसर कितना हो गया मेरे भाई? ए नंबर आपका। ए नंबर को हम ट्विन प्राइम कहेंगे। देखो दो का डिफरेंस भी है और ये दोनों का दोनों अभाज्य संख्या है। अच्छा सॉरी सॉरी सॉरी, क्या कर रहा है कि ट्विन प्राइम नहीं है, नहीं है तो ई देखो, ई तो ट्विन प्राइम है, दो का अंतर अभाज्य है, ई भी ट्विन प्राइम है, ई भी ट्विन प्राइम है, लेकिन ई नहीं है। तो सर कैसे? तो देखो नहीं कटता है जी, इस सात से कट रहा है, उन्नीस सते एक सौ तैतीस। सवाल कहता है कि ट्विन प्राइम कौन नहीं है, तो आंसर सी होगा। दो का अंतर तो है लेकिन क्या ये दोनों अभाज्य है? नहीं, देखो इस सात से कट रहा है। ट्विन प्राइम किसे कहते हैं? जो दो का अंतर दो और दोनों का दोनों अभाज्य हो। तो ट्विन प्राइम यहां पर तीन ऑप्शन है और नहीं कह रहा था आंसर सी। चलो आगे बढ़ते हैं। कोई डाउटेबल कमेंट भी आ रहा है जी? नहीं ना, चलिए। और सारे के सारे विद्यार्थी एकदम एक्टिव रहिए और जैसे ही क्वेश्चन स्क्रीन पर दिखे तो आंसर करना है। चलो हेलो दोस्तों, आया सम इंपॉर्टेंट पॉइंट से आगे बढ़े। एक बार सेशन को यार सब लोग शेयर करिए, हजार पार करना है नहीं हाउ मैं आपको बता रहा हूं। आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सी एक से बीस तक अंकों में अभाज्य अंक श्रृंखला है? लो भाई, एक से बीस तक, एक से बीस तक अभाज्य अंक का श्रृंखला कौन है? एक से बीस तक। तो जहां तक मेरा ध्यान जा रहा है सी आपका होगा, ठीक है। अब कहोगे सर तनी छांट के बताइए कि ए काहे नहीं होगा, तो भैया एक से बीस के बीच अभाज्य संख्या दो भी तो होता है, लेकिन ऑप्शन नंबर ए में दो है नहीं है तो छट गया। कहोगे सर इसमें तो दो है लेकिन काहे छांट देते, इसमें बताओ तीन है नहीं है तो इसलिए भी छट गया। कहोगे सर डी को काहे छांट दिए, तो इसमें देखो बाबू एक है, और एक पता है क्या होता है, न भाज्य होता है और न ही अभाज्य होता है। ये बात सारे विद्यार्थी नोट कर लीजिएगा कि वन क्या है, तो ना भाज्य संख्या है और ना अभाज्य संख्या है। चलो आंसर कौन होगा? सी। एक से बीस के बीच यही अभाज्य संख्या इतना सारा है। सारे ऑप्शन को मैंने एक्सप्लेन कर दिया भाई, जल्दी से आइए। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर संतावन। कहता है निम्न में कौन संयुक्त संख्या नहीं है। देखो संयुक्त संख्या का मतलब क्या होता है? भाज्य संख्या होता है। नाम जान लो, संयुक्त संख्या का एक और नाम क्या है? भाज्य संख्या। अंग्रेजी में इसको हम कहते हैं कंपोजिट नंबर। क्या भाई? कंपोजिट नंबर, कंपोजिट नंबर कहते हैं। अब सवाल क्या कहता है जरा सुनिएगा सब लोग कि संयुक्त संख्या नहीं है, संयुक्त संख्या है नहीं करा, संयुक्त संख्या नहीं है, क्या करा, भाज्य नहीं है, भाज्य नहीं है मतलब आपसे जानते हो क्या पूछ रहा है, मतलब आपसे पूछ रहा है कि अभाज्य कौन है, भाज्य नहीं है मतलब अभाज्य कौन है, ये आपसे पूछ रहा है। ठीक है, चलो भाई आगे बढ़ते हैं। अब देखो जरा सारे के सारे विद्यार्थी पकड़ना है कि इसमें अभाज्य कौन है, अभाज्य कौन है। तो जहां तक मैं देख पा रहा हूं, जहां तक मैं देख पा रहा हूं जो मेरा आंसर होगा वो कौन होगा, संयुक्त संख्या कौन सी नहीं है। तो यहां पर देखो भाई, निम्नलिखित में से कौन सी संयुक्त संख्या, संयुक्त संख्या कौन सी नहीं है। तो प्राइम नंबर आपसे पूछ रहा है ना जी, हमरा लगता है कि ये किससे कटेगा, तनी देखो तो यहां पर ई तो नहीं होगा क्योंकि सात से कट रहा है, देखो जरा सात से कट रहा है, तेईस सत एक सौ इकसठ, ठीक है। अच्छा ई तनी देखो तो किससे कट रहा है, तो नौ दो ग्यारह, तीन से नहीं, चार पांच छह सात से कट रहा है भाई, नौ दो ग्यारह ग्यारह, ये ग्यारह से कट रहा है आपका, देख लो तो ये भी नहीं होगा आपका, कट रहा है ना जी। आ देखो तनी यहाँ पर और तनी देखो तो भाई ये, ये, ये कितने बार में कट रहा है, तो देखो किसी न किसी से पक्का कट रहा है, घबराना नहीं है, थोड़ा सा माथा लगाना है, माथा दौड़ाना है शांति से। जैसे देखो ये किससे कट रहा है, दो तीन चार पांच छह सात से, देखो सात दूना चौदह, हाँ सात से देखो कट रहा है, ये सात से कट रहा है आपका, देख लो भाई सात दूना चौदह और छप्पन तिरसठ सत्तावन तिरसठ, तो देखो ग्यारह से कट रहा है, इस सात से कट रहा है, ये भी सात से कट रहा है, तो ये सब क्या हो गया, संयुक्त संख्या। और सवाल कह रहा संयुक्त संख्या नहीं है तो आंसर कौन होगा, डी हो जाएगा, जो एक और स्वयं के अलावा किसी से नहीं कट रहा। बहुत सारे विद्यार्थी फंसे हैं, ठीक है। चलो यार बहुत अच्छी बात है, धीरे धीरे सने सने बढ़ रहा है, लेकिन जल्दी बढ़ाओ, हजार पार करो। आगे बढ़ते हैं, और नए विद्यार्थी जो भी हैं उस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। डेली रात में मैथ और दिन में रीजनिंग सुबह सुबह है आपका। आजा आजा भाई सवाल संख्या अंठावन में देखो, अंठावन नंबर में जो बुक का सॉल्यूशन है उसमें आंसर सही दिया है, लेकिन बुक में जो छपाई है ना, क्या जो छपाई है वो गलत कर दिया है। क्या वो गलत कर दिया है? इसका ओरिजिनल क्वेश्चन मेरे पास है और मैंने ओरिजिनल क्वेश्चन में चेक किया है, तो भैया ओरिजिनल क्वेश्चन में यहां माइनस बा का, यहां माइनस है, यहां भी माइनस था और यहां माइनस था, तब ये सवाल अब सही बन गया, नहीं तो पहले सवाल गड़बड़ था आपका। ठीक है, सुनो भाई, x plus Y बराबर ग्यारह, अब कहता है माइनस वन के power x plus minus one के पावर y किसके बराबर होगा, और जहां x और y पूर्ण संख्या है। तो जहां एक बात सारे विद्यार्थी बताना, क्या गजब का सोच है मेरे भाई, बोलो x का मान आपका सम होगा और y का मान देखो पता है क्या होगा, विषम होगा। इस बात से सहमत है, क्योंकि सम और विषम जोड़ने पर विषम आता है। जैसे जोगफल ग्यारह दिया है कि विषम संख्या, तो पक्का एगो इसमें से सम होगा और एगो विषम होगा। अब ई कोई जरूरी नहीं है, सम ई भी हो सकता है तो ई विषम होगा, कोई भी हो सकता है, लेकिन ई पक्का है कि एगो सम एगो विषम होगा तबे जोड़ने पर ग्यारह पूरेगा। अब कुछ लोग सोचे सर पांच और छह लीजिए ना, तो हम कहेंगे बाबू पांच छह का है ले, तीन और आठ का है नहीं लेंगे, एक और दस का है नहीं लेंगे, तो कुछ भी हो सकता है एक्स वाई का मान, लेकिन ई तो कह सकते हैं कि एगो सम होगा और एगो विषम होगा आपका, ठीक है। अब सुनिए ये सवाल पे आ जाइए सब लोग। देखिए माइनस वन का पावर बैठाएंगे सम, सम, ठीक है, और फिर माइनस वन का पावर यहां पर क्या बैठाएंगे, विषम बैठाएंगे। अब बोलिए माइनस वन का पावर सम तो प्लस हो जाता है, अब माइनस वन के पावर विषम तो माइनस वन रहता है, तो बोलो माइनस वन प्लस वन कर जाएगा, आंसर कितना, जीरो। वो जीरो आंसर बना दिया है उल्टा सीधा करके, लेकिन मैं जो बता रहा हूं वो चुपचाप आप करिए। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़े। रूम कब आ रहे हैं, ये कौन लिख रहा है भाई, पीरू पूर्वी। चलो यार बहुत अच्छी बात है। वकील रंजन, गौरव, गौरव, सिंकेश, प्रकाश, संतोष, गौरव, बहुत अच्छी बात है यार। सुमिंदर, विशाल भाई, आगे बढ़ते हैं। और ये रहा सवाल संख्या कितना, उनसठ। सुधार मैंने करा दिया अंठावन में। लो भैया उनसठ नंबर सवाल क्या कहता है, सब लोग ध्यान दीजिए। तीस मीटर लंबे कपड़े से प्रत्येक 225 सेंटीमीटर, लो 30 मीटर, मीटर में लंबाई दिया है कपड़ा का, और 225 सेंटीमीटर माप वाले 12 टुकड़े काटकर बेच दिया गया। सोचो जरा कि 225 सेंटीमीटर लंबाई वाला 12 गो टुकड़ा बेचा गया, तो तनी 225 गुना 12 करिए तो कितना होगा, तो 2700 सेंटीमीटर आ गया। क्या भाई, 2700 सेंटीमीटर आ गया। तो 2700 सेंटीमीटर को हम क्या बोल सकते हैं, 27 मीटर कह सकते हैं। इसका मतलब 27 मीटर बेच दिया गया और कपड़ा था कितना, 30 मीटर। लो भाई 30 मीटर कपड़ा था और 27 मीटर जो है उसमें से बेच दिया गया। फिर से बोल रहा हूं, 30 मीटर कपड़ा था और 27 मीटर बेच दिया, तो शेष कितना बचा, तो हम सीधे बोल सकते हैं कि शेष बचेगा 3 मीटर, 3 मीटर। तो कहता है मूल लंबाई का, तो मूल लंबाई तो 30 मीटर था, कितना भाग शेष बचा, तो कितना भाग पूछ रहा है शेष बचा, तो शेष 3 मीटर ऊपर और मूल लंबाई 30 नीचे, काट दो तो एक बटा दस भाग is the right answer, मार दो सी नंबर ऑप्शन।
क्लियर है जी? बोरो क्लियर और नोट। सेशन को एक बार सब लोग शेयर करिए, लाइक करिए, ठीक है। और आज जो है थाउजेंड पार पहुंचना चाहिए आपका एनी हाउ, चाहे जैसे भी हो हमको चाहिए, ठीक ना। आपको हम दे रहे हैं तो मेरी भी ये चाहते हैं, मांगे हैं, फिर धरना पे हम बैठ जाएंगे, मैं बता रहे हैं, ठीक ना। <laughs> चलो आगे बढ़ते हैं। सवाल संख्या साठ कहता है यदि किसी संख्या का वन बाई सेवन संख्या से घटाया जाए, ध्यान देना, देखो ये सब देखो बुक का सॉल्यूशन और एक जो मैं सॉल्यूशन दूंगा उसमें काफी फर्क रहेगा। बुक जो है ना वो बेसिक लिखता है, मजबूरी है, वो आपको शॉर्ट कंसेप्ट नहीं दे सकता है, क्योंकि शॉर्ट कंसेप्ट देगा तो बहुत सारे विद्यार्थी जो बुक को सिर्फ फॉलो करके सवाल समझते हैं नहीं समझ पाएंगे। तो यहां पर मेरा कंसेप्ट उसमें बहुत फर्क हो जाएगा और ये जो कंसेप्ट हम बता रहे हैं इसी से एग्जाम निकलेगा, ना कि बुक के सॉल्यूशन से आपका एग्जाम निकलने वाला है। इसलिए साथ दीजिए और साथ रहिए, ठीक है। मेरी प्रयास है कि आपका सिलेक्शन इस बार पक्का करा दे। सुन लो, कर यदि किसी संख्या का एक बटा सात, मतलब संख्या समझो सात है, नीचे वाला संख्या सात है, अगर संख्या से घटा दिया जाए, एक बटा सात संख्या से घटाया जाए, मतलब संख्या सात है तो घटाया जा रहा है कितना, एक। अब बताओ कि सात में से एक घटा देंगे तो बचेगा कितना, छह। शेष कितना बचेगा, छह बचेगा। तो कहता है परिणामी संख्या से तीस कम होता है, परिणामी संख्या से तीस कम होता है। तो बताओ भाई, एक घटा रहे हैं तो एक एक कम ना होगा, तो एक बराबर कितना दिया है, तीस दिया है। तो पूछता है कि संख्या बताओ, तो संख्या सात है तो सात का मान कितना होगा, दो सौ दस हो जाएगा, तीस सत्ते दो सौ दस। फिर से बोल रहे हैं संख्या सात है और घटा रहे हैं कितना, एक। अब एक घटाएंगे तो कम एक होगा, अब तीस कम बोल रहा है, मतलब एक बराबर तीस, संख्या पूछ रहा है सात बराबर दो सौ दस। आगे बढ़ जा, आगे बढ़ जा भाई। लो मेरे भाई सब लोग ध्यान दो यहां पर। सवाल संख्या इकसठ, आप सारे विद्यार्थी ध्यान दीजिए। कहते हैं दो संख्याओं का गुणनफल चौबीस है और उसके वर्गों का योगफल बावन है। देखो जैसे एक संख्या एक्स है और दूसरी संख्या वाई है, तो एक्स गुना वाई बराबर चौबीस दिया है। क्लियर है। फिर कहता है उसके वर्गों का योगफल मतलब x square plus y square बराबर कितना दिया है, बावन दिया है, बावन दिया है भाई सब लोग ध्यान दो, बावन। तो हमसे पूछता है कि x प्लस वाई का मान कितना होगा, यही हमसे पूछ रहा है। तो आप सारे विद्यार्थी तने ध्यान दीजिए, अगर इस सवाल को एग्जाम में जल्दी से बनाना है तो छह और चार मान लो आप, यहां पर देख लो, छह को चौके चौबीस, छह चौके चौबीस और छह का स्क्वायर छत्तीस और चार का स्क्वायर सोलह, छत्तीस सोलह बावन पूरा है। तो x का मान छह और y का मान चार होगा, ये आपको सोचना है। सवाल कहता है कि छह प्लस चार बताओ जोड़ के, तो आंसर क्या होगा, दस आपका हो जाएगा। ठीक है, एक सबसे जो जबरदस्त वाला कंसेप्ट है ये है। आप कहोगे सर ये अगर याद ना रहेगा तो इस पे ना अगर सेट होगा तब, तो देखो एगो फॉर्मूला लिख लो, और मैं और मैं ऐसे ही बना सकते हैं, x प्लस वाई का होल स्क्वायर इक्वल टू क्या होगा, x square plus y square plus two x y, ठीक है। अब देखो x square plus y square दिया है ना जी, वर्गों का योगफल बावन बैठा देना, और यहाँ पर चौबीस दूना अड़तालीस बैठा देना, तो कितना हो जाएगा बावन अड़तालीस एक सौ, अरे बावन अरे चौबीस दूना अड़तालीस जोड़ दिए एक सौ। हमसे पूछ रहा है एक्स प्लस वाई बताओ, तो स्क्वायर को भेज देंगे रूट में, तो एक सौ का वर्गमूल दस नहीं हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, लीजिए सवाल संख्या बासठ आप सारे विद्यार्थियों के सामने है भाई। लो क्वेश्चन नंबर बासठ क्या कहता है, सब लोग ध्यान दीजिए। यदि एक संख्या के पांच गुने में से दस घटाया जाए, कह संख्या क्या होगा, तो संख्या को यहां पर हम मान लिए हैं x। कहता है यदि एक संख्या के पांच गुना में से दस घटाया जाए, तो बोलो इसका पांच गुना कितना होगा, फाइव एक्स में से दस घटाया जाए, मैंने दस घटा दिया, दस घटा दिया। फिर कहता तो वह उस संख्या के चार गुने में से आठ जोड़ा जाए, इस इसका चार गुना करो तो चार एक्स, आठ जोड़ दो तो प्लस आठ, मिलने वाली संख्या के बराबर होगा, ये दोनों बराबर होगा। संख्या के पांच गुने में से दस घटा दो और संख्या के चौगुना में आठ जोड़ दो, दोनों बराबर हो जाएगा। तो बोलो एक्स का मान नहीं निकलेगा, बोल दो भाई, अरे चार एक्स आके घटेगा पांच एक्स में से एक्स और दस जाके आठ में जुटेगा अठारह, मार दो ऑप्शन नंबर कौन सा, बी हो जाएगा। उम्मीद करते हैं सबको ये बातें क्लियर होगा आपका, ठीक है। आगे बढ़े, सेशन को यार शेयर करिए और ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़िए, ठीक है, क्योंकि एनी हाउ जो है आपको इस बार सिलेक्शन लेना है, मैं आपको बता रहा हूं, एनी हाउ आपको सिलेक्शन लेना है, एनी हाउ इस बार सिलेक्शन लेना है। चलो आप लोग का मोटिवेशन जो है कभी डाउन नहीं होना चाहिए, मैं बार बार बोलता हूं। देख लो यार क्या गजब का यहां पर लाइन लिखा हुआ है, इस दुनिया में असंभव कुछ भी नहीं, इस दुनिया में असंभव कुछ भी नहीं, हम वो सब कर सकते हैं जो हम सोच सकते हैं। अगर जो आप सोच सकते हो वो चीज को आप कर सकते हो, दुनिया में कोई बात असंभव नहीं है। और हम वो सब सोच सकते हैं जो आज तक हमने नहीं सोचा। आपका ये छोटी सी लाइन है लेकिन ये बहुत बिजोड़ चीजें कह रहा है, बहुत कुछ कह रहा है, और आप सारे विद्यार्थी इस लाइन से इंस्पायर हो और अपने मंजिल तक जो है बहुत आसानी से मेहनत के बदौलत आप पहुंचिए, ठीक है। और जम करके सारे लोग मेहनत करिए आप, ठीक है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, सवाल संख्या आपका नेक्स्ट पर, ये रहा तुम्हारा सवाल संख्या तिरसठ।
लो भाई, तिरसठ नंबर सवाल क्या कहता है कि जब किसी संख्या के आठ गुने में चार जोड़ा जाता है तो प्राप्त परिणाम तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या होती है। तो बोल रहा संख्या कितना है, तो इसको एक्स कह दो। अगर किसी संख्या के आठ गुने में, तो बोलो भाई इसका आठ गुना कितना होगा, आठ एक्स होगा, में चार जोड़ा जाता है तो चार जोड़ दीजिए, चार जोड़ दीजिए, प्राप्त परिणाम तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या। जल्दी से एक बार कमेंट सेक्शन में सब लोग बताइए कि तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या होगा। तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या होगा, कमेंट सेक्शन में सब लोग बताइएगा, तो एक सौ आपका होगा। अब देखो यहां पर चार जाके घटा देंगे छियानवे, छियानवे और आठ से कट जाएगा बारह बार में, तो एक्स का मान बारह हो जाएगा। क्लियर? कौन सा ऑप्शन? ए नंबर भाई। चलो आगे बढ़ते हैं। अच्छा अच्छा, हाँ एमएलए बनना चाहता है, बहुत अच्छी बात है यार, बिल्कुल बिल्कुल। देखो एमएलए बनेगा, थोड़ा सा हम पे ध्यान देना है ना भाई। एमएलए हमको कमेंट में पता चल रहा है, लोग बता रहे हैं हमारा टीम की सर एमएलए एक बनना चाहता है। अब बहुत अच्छी बात है यार, अब बनो, कांग्रेट्स है ना, अभी से ही दे दिए है ना। और बनना तो थोड़ा सा ध्यान देना हम पे भी है ना, थोड़ा भी अगर मान लेते हो, अगर छिड़काव कर देते हो भाई बन जाओगे तो मेरा काम हो जाएगा है ना, बल्ले बल्ले। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। लक्की सिंह, देखिए दो संख्या का योगफल 22 है और एक संख्या का पांच गुणा दूसरी संख्या के छह गुणे के बराबर है। ध्यान देना भाई, दो संख्या का योगफल 22 है, हम चाहते हैं रेशियो बना ले। अरे एक संख्या का पांच गुना मतलब संख्या x है, करे पांच गुना, अगर दूसरी संख्या का छह गुना, दूसरी को y कह दिए, इसका छह गुना करा बराबर है। तो आप बताओ कि इन दोनों संख्याओं का रेशियो कितना हो जाएगा भाई, छह रेशियो पांच हो जाएगा। एक्स का रेशियो उधर वाला, वाई का रेशियो इधर वाला, तो रेशियो बना लिए, ठीक है भाई, रेशियो बना लिए। अब सवाल कहता है कि इन दोनों का सम जो है ना वो कितना है, 22 है। एक बात बताओ, योगफल 22 है और ये रहा रेशियो, तो क्या 22 को इस रेशियो में बांट नहीं देंगे? बहुत आसानी से बांट देंगे, ठीक है। चलो भाई, तो कह रहे इन दोनों में से बड़ी संख्या कौन सा है, तो बांटो छह पांच ग्यारह अनुपात बराबर बाईस, तो एक अनुपात बराबर दो, तो बड़ी संख्या छह अनुपात में है, तो छह रेशियो का मतलब कितना, बारह, बारह is the right answer, option number A. ठीक है, कोई डाउट? चलो आगे बढ़े, बहुत अच्छी बात है भाई, आगे बढ़ते हैं। और ये रहा सवाल संख्या पैंसठ। देखो मेरे भाई, सट्टा सट एकदम बढ़ते चलना है और इस बार सिलेक्शन ले लेते हैं, बहुत अच्छी बात है। I love ALP, अरे चलो भाई, सूर्या सूर्या मौर्य, सॉरी सौरभ मौर्य, नाम ले लिया आपका भाई, ठीक है। नेक्स्ट मंथ क्लास ओपन होगा, रिम्पा शर्मा, शायद शायद स्टार्ट हो जाए, स्टार्ट होने का चांसेज लग रहा है आप, ठीक है। चलो अब यहां पर ध्यान दीजिएगा, यदि किसी संख्या को दुगुना करके उसमें 20 जोड़ने पर वही उत्तर मिलता है जो उसी संख्या को 8 गुना करके गुणनफल में 4 घटाने पर मिलता है, तो संख्या ज्ञात करो। तो ऐसा करो, संख्या को x मान लो आप। अब सवाल क्या कहता है, किसी संख्या को दुगुना करके, तो दुगुना करेंगे x को तो 2x हो जाएगा, उसमें 20 जोड़ने पर तो 20 जोड़ दिए, 20 जोड़ दिए, अरे वही उत्तर मिलता है जो यहां से पढ़ो। अब उसी संख्या को 8 गुना, x में 8 से गुणा करेंगे तो कितना होगा, 8x में से 4 घटाने पर मिलता है तो 4 घटा दो, 4 घटा दो, कर दो बराबर, क्योंकि दोनों बराबर मिलता है। नहीं बोल रहा है उत्तर उतना ही मिलता है जितना संख्या के 8 गुना में 4 घटाने से मिलता है, ये दोनों को बराबर कर देंगे। अब बराबर करके x का मान निकाल लो, हो गया उत्तर। तो दो एक्स आके घटेगा तो कितना, छह एक्स, चार आके जुटेगा तो चौबीस, बोलो x का मान चार, ऑप्शन नंबर कौन सा, बी। ये आरआरबी जेई 2019 में पूछा गया सवाल है, ठीक है भाई। चलो एक बार जोर लगा दो, जोर लगा के हैसा है ना, सेशन को शेयर कर दो एक बार फटाफट, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उन सारे जरूरतमंद कितना तक किए थे जी हम लोग, पैंसठ तक किए थे कि छियासठ तक, पैंसठ किए हैं, चलो पैंसठ तक किए हैं। लो भाई ये रहा सवाल संख्या तुम्हारा छियासठ, ध्यान दीजिएगा। दो संख्याओं का गुणनफल तिरानवे पचहत्तर है, जब सबसे बड़ी संख्या को सबसे छोटी संख्या से विभाजित किया जाता है तो भागफल पंद्रह प्राप्त होता है। सुनो भाई, भागफल पंद्रह प्राप्त होता है, भागफल पंद्रह प्राप्त होता है, इसका मतलब यह है कि संख्या का जो रेशियो होगा ना, रेशियो जो होगा ना वो पंद्रह रेशियो एक होगा। भागफल पंद्रह आ रहा है एगो संख्या से दूसरका में भाग देने पर, मतलब रेशियो जो है आपका पंद्रह। कौशल चौहान जी मॉर्निंग में कब क्लास होता है? मेरे भाई मॉर्निंग में आपका साढ़े सात बजे सुबह में रीजनिंग का क्लास लगता है, ठीक है, डेली, और साढ़े आठ बजे शाम में जो है मैथ का क्लास लगता है डेली, जो अभी चल रहा है। सुन लो, पंद्रह भागफल बढ़ता है मतलब रेशियो है पंद्रह अनुपात एक। एक बात बताओ, एक्चुअल में संख्या कितना होगा? तो एक्चुअल में संख्या हम यहाँ पर एक पंद्रह एक्स और दूसरा को एक्स कह सकते हैं। भागफल जो पंद्रह दिया है ना, इसके हेल्प से हम एक संख्या को पंद्रह एक्स और दूसरे को एक्स कह सकते हैं। अब भाग देके देख लो पंद्रह पुर जाएगा। अब सवाल कहता है कि दोनों संख्याओं का गुणनफल तिरानवे सौ पचहत्तर है, तो ऐसा करिए ना दोनों को गुना करिए, तो गुना करेंगे तो कितना होगा पंद्रह एक्स स्क्वायर, अब बराबर हो जाएगा तिरानवे सौ पचहत्तर।
तो पंद्रह से इसको काटो भाई, पंद्रह से कटेगा छह सौ पच्चीस बार में। अब बोलो एक्स स्क्वायर छह सौ पच्चीस तो एक्स का मान कितना पच्चीस, एक्स का मान कितना पच्चीस। अब एक्स का मान पच्चीस हो गया तो इन दोनों संख्याओं का योगफल कहता है। तो बोलो योगफल कितना होगा जी, सोलह सौ, सोलह एक्स, सोलह एक्स, सोलह एक्स और एक्स का मान पच्चीस रख दो तो सोलह गुना पच्चीस चार सौ, ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा। आगे बढ़े, कुछ विद्यार्थी का आंसर गलत आया है लग रहा है, नहीं बहुत सारे विद्यार्थी इसका सी दे रहे हैं जो कि गलत जवाब है। 425 आपका गलत जवाब है, राइट आंसर कितना होगा 400 होगा। चलो आप लोग 500 का आंकड़ा शायद पार कर दिए, बहुत अच्छी बात है, लगे रहो भाई लगे रहो। आगे बढ़े ना, आंसर कितना होगा 400 होगा भाई, 16 गुना 25। लीजिए सवाल संख्या आप सारे विद्यार्थी यहां पर ध्यान दीजिएगा सड़सठ। देखो क्या कहता है, यदि किसी संख्या के एक चौथाई, लो भाई संख्या, संख्या पूछ रहा है, संख्या को एक्स कह दिए और क्या कहता है एक चौथाई, और फिर देखो का, का का मतलब क्या होता है गुना, दो तिहाई, दो तिहाई का मतलब होता है दो बटा तीन, ठीक है, और कितना दिया है बत्तीस दिया है, तो बराबर में बत्तीस कर दिए। अब फटाफट काटो मेरे भाई सबको, देखो काटो, दो से कटेगा ही दो बार में, एक्स का मान पूछता है तो तीन दूना छह, छह जाके बत्तीस में गुणा हो जाएगा तो कितना हो जाएगा एक सौ बानवे हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आगे बढ़े, रेशियो आपने कैसे पंद्रह अनुपात एक लिखा, चलो भाई देख लेते हैं। सवाल क्या कहता है कि पीछे वाला सवाल कि एक संख्या में दूसरे से भाग दिए तो भागफल पंद्रह आया, यानी एक्स बटा वाई बराबर पंद्रह, तो बोलो रेशियो नहीं हुआ, एक्स का रेशियो पंद्रह और वाई का रेशियो एक। उम्मीद करते हैं राहुल कुमार ठाकुर आपको समझ में आया होगा, ठीक है भाई। चलो आगे बढ़ते हैं, एक सौ बानवे, यस एक सौ बानवे is the right answer. कोई डाउटेबल कमेंट भी है जी? नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं, सवाल संख्या अड़सठ। यदि दो संख्याओं का योगफल तेरह है, क्या दो संख्याओं का योगफल तेरह है और उसके वर्गों का योगफल कितना है संतानवे है, जरा ध्यान देना, तो उसका गुणनफल कितना है, तनी लिख लो। दो गो संख्या का योगफल तेरह है मतलब x प्लस वाई बराबर तेरह। अब वर्ग का योगफल का मतलब क्या है, x का स्क्वायर करो y का स्क्वायर करो, जोड़ दो कितना संतानवे, तो सवाल कहता है गुणनफल मतलब x गुना y कितना होगा। तनी सोचिए तो आप सारे विद्यार्थी माथा लग रहा है, माथा लग रहा है कि x का मान क्या और y का मान क्या, जिससे कि ये सेटिस्फाइड कर जाए। तो मेरा तो लग गया कि नौ और चार होगा, देखो जोड़ लो, नौ प्लस चार तेरह, और नौ का स्क्वायर इक्यासी और चार का स्क्वायर सोलह, इक्यासी सोलह जोड़ के देख लो संतानवे।
तो x की वैल्यू और y की वैल्यू जो नौ चार है ना, वो सेटिस्फाइड कर रहा है इसे भी और इसे भी। इसका मतलब रियल में एक्स वाई की वैल्यू यही है। बोलता है गुणनफल बताओ तो नौ गुणा चार बराबर छत्तीस, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, हैं? आयुष यादव जी, रामजी कुमार, दीपक, राजन राज, सुमेंदर, अभिजीत, राजीव, चलो बहुत अच्छी बात है यार। मैथमेटिक्स रॉय बहुत अच्छी बात है, मैथमेटिक्स रॉय भी नाम होता है, चलो अच्छी बात है, भावनाओं को समझ रहे हैं। आगे बढ़े, एक बार सेशन को शेयर करो सब लोग, उसमें कोई कंजूसाई नहीं, जितना हो सके दम भर जो है लोग तक पहुंचाओ। बहुत सारे ऐसे जरूरतमंद विद्यार्थी है जहां तक जो है बेस्ट एजुकेशन नहीं पहुंच पाता है और उस अभाव में अपनी मम्मी पापा का नाम रोशन नहीं कर पाते हैं, अपने घर को जो है अपनी घर की स्थिति को नहीं सुधार पाते हैं। ठीक है, हाँ भाई, एसएससी जीडी के लिए क्लास एफिशिएंट है, बिल्कुल करो, एकदम जम के करो पूरे शिद्दत के साथ आपका। ठीक है, बाकी कुछ स्पेशल भी हम करेंगे, अभी फॉर्म वगैरह फिलअप हो जाने दीजिए, लेकिन ऐसा नहीं कि अभी फ्री बैठ जाना है कि गुरुजी तो बोलबे कि फॉर्म फिलअप हो जाएगा तब एसएससी जीडी का कुछ होगा, नहीं, अभी से आपको एकदम लग जाना है मेरे प्यारे। ठीक है, और यूथ बुक बहुत ही जबरदस्त, सवाल भी ठीक है, बढ़िया है आपका। चलो आगे बढ़ते हैं, सवाल संख्या नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी भिन्न संख्या को तेरह बटा पांच में जोड़ने पर एक आता है? It's very simple. निम्नलिखित में से कौन सी भिन्न संख्या, इसको हम एक्स मान लिए, को तेरह बटा पांच में जोड़ने पर, तो जोड़ दो ना तेरह बटा पांच में, करे एक आता है परिणाम तो बराबर एक कर दिए, बोलो कि एक्स का मान नहीं निकलेगा, it's very simple, इसको ले जाके घटा दीजिए तो कितना हो जाएगा, पांच में से तेरह घटा माइनस आठ बटा पांच is the right answer, option number कौन सा, ओ। अब माइनस आठ बटा पांच जो है है ही नहीं, माइनस आठ बटा पांच नहीं है, जबकि एक्स का मान ही आ रहा है। तो सर तब क्या करे, गलती है? नहीं, नहीं है। देखो ऑप्शन को बारीकी से पकड़ो, ही फंसाने के लिए दे दिया है। आप देख लीजिए आठ छक अड़तालीस और पांच छक तीस, मतलब छह से ऊपर नीचे गुना करके आंसर दिया है। अब बहुत विद्यार्थी सोचेंगे सर सवाल गलत है, नहीं, आंसर ए होगा। देखो छह गुना ऊपर भी छह गुना नीचे भी। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। ये रहा सवाल संख्या सत्तर, आप सारे विद्यार्थियों के सामने, सब लोग ध्यान दो। लो भाई, ये जो सत्तर नंबर दिख रहा है ना, ये भिन्न का जोड़ नहीं है। कुछ विद्यार्थी सोचेंगे सर भिन्न का जोड़ जोड़ देंगे तो आंसर नहीं होगा, हो तो जाएगा लेकिन बहुत टाइम लग जाएगा। तो क्या इसके लिए कंसेप्ट होगा, मेरी बात को गौर से सुनिएगा आप सारे लोग। देखो भाई छह नीचे में है, इसका मतलब क्या होता है, दो गुणा तीन होता है। मेरे भाई ई देखो क्या है, ई तीन गुणा चार है। बहुत जबरदस्त हम जहर दे रहे हैं भाई, जहर जहर एकदम दे रहे हैं, जहरीला कंसेप्ट दे रहे हैं, सीखना जरा। यहां पर ये क्या है पता है, चार गुणा पांच है, ये पांच गुणा छह है, है ना, ये छह गुणा सात है, और देख लो इस सात गुणा आठ है। और इसी को क्या करना है, जोड़ना है। तो जोड़ने का एक जो जहर वाली कंसेप्ट है जरा सुन लो। देखो एक बटा डिफरेंस, डिफरेंस और इंटू में होता है एक बटा में फ़र्स्ट टर्म फ़र्स्ट टर्म, अब माइनस होता है एक बटा क्या, लास्ट टर्म। बढ़िया से इस चीज़ को माइंड में छाप लो भाई, बढ़िया से माइंड में छाप लो। देखो आप बताओ कि जब इसका फैक्टर किए तो डिफरेंस कितने का रहा, एक का, यहाँ भी एक का, यहाँ भी एक का, यहाँ भी एक का, सब जगह डिफरेंस कितने का आ रहा है, एक एक का आ रहा है। तो यहाँ पर हम जानते हो क्या करेंगे, यहाँ पर हम डिफरेंस के जगह पे एक बैठाएँगे, ठीक है। अब फिर देखो फ़र्स्ट टर्म, फ़र्स्ट टर्म तो सबसे पहला फैक्टर यहाँ पर कौन मिला है, दो मिला है, जरा देख लो, यही फ़र्स्ट टर्म है। और सबसे लास्ट टर्म कौन है, लास्ट फैक्टर आठ मिला है, तो लिखेंगे एक बटा दो और माइनस एक बटा लास्ट, तो लास्ट फैक्टर आठ है तो एक बटा आठ, यही इसका सॉल्यूशन होता है। अब बाहर में एक है तो एक का तो कोई मतलब नहीं है, चलो इसको धड़ से हम क्या करेंगे, सोल्व कर देंगे। तो बोलो एलसीएम आठ, चार में से एक घटा तीन बटा आठ, कौन सा ऑप्शन, बी नंबर आप। तो इस टाइप का जितना भी सवाल होगा ना सबके लिए ये फॉर्मूला है, सारे विद्यार्थी नोट कर लीजिए। क्या, एक बटा डिफरेंस, अब कोष्ठ के अंदर में एक बटा फर्स्ट माइनस एक बटा लास्ट, देखना डिफरेंस कितने का, एक का, तो एक बैठा दो। पहला टर्म देखो दो है और अंतिम टर्म आठ है, बैठा दीजिए, भिन्न का घटाव कर दीजिए, उत्तर हो जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं भाई। देखिए इकहत्तर नंबर सवाल आप सारे के सारे विद्यार्थी देखिए क्या कहता है। लो भाई सवाल संख्या इकहत्तर, कहते हैं सालनी, तनवीर और राशिद तीन लोग हैं, एक केक को साझा किया, एक केक तीनों मिल के खाता है, कुछ वो कुछ ये कुछ ये। अरे सालनी के पास एक बटा छह भाग, लो भाई सालनी के पास एक बटा छह भाग था, तनवीर के पास एक बटा चार भाग था। तो हम जानना चाहते हैं कि सालनी और तनवीर ये दोनों मिल के केक का कितना भाग खा दिया, तो दोनों को जोड़ दो, दोनों को जोड़ दो, तनी जोड़िए, एलसीएम कितना होगा बारह, तो छह दूना बारह और चार तीये बारह, यानी पांच बटा बारह दोनों जोड़ने पर आ रहा है। इसका मतलब यह है कि पांच बटा बारह भाग सालनी और तनवीर दोनों मिलके खा गया, और केक अपने आप में कितना था, एक भाग था। अब बोलो कि एक भाग जो है केक था, है? एक भाग केक था जिसका पांच बटा बारह भाग ये दोनों मिलके खा गया। अब क्या करें, शेष भाग रसीद के पास था, रसीद का हिस्सा बताओ, शेष भाग रसीद का था और एक भाग टोटल केक है, इसमें से पांच बटा बारह दो मिलके खा गया, तो शेष रसीद का हिस्सा कितना होगा जी, बारह में से पांच कटेगा सात बटा बारह, डी नंबर ऑप्शन। क्लियर है? चलिए बहुत अच्छी बात है, आगे बढ़े। लो भाई ये लीजिए सवाल संख्या बहत्तर। क्या कहता है मेरे प्यारे सवाल संख्या बहत्तर? देखो, दो संख्याओं का योगफल नौ है और उसके व्युत्क्रम का योगफल आधा है, तो इन संख्याओं में से एक संख्या, देखो मेरा लॉजिक सीखना, दो गो संख्या का योगफल नौ है, है ना, दो गो संख्या का योगफल कितना नौ है, अब व्युत्क्रम का मतलब क्या होता है? उल्टा, पहली को भी उलट दो दूसरे को भी उलट दो, और उलट के जोड़े तो क्या मिल रहा है? आधा मिल रहा है, आधा मिल रहा है, आधा मिल रहा है। तो इसको उल्टो आधा और उल्टो दुगुना, आधा दुगुना, आधा दुगुना, आधा दुगुना। तो आप क्या करिए, दो संख्याओं का योगफल नौ है, नौ है, उसको आधा दुगुना में बांट दो, आधा दुगुना में बांट दो तो पता है छह और तीन होगा। सोचो बहुत जबरदस्त कंसेप्ट है, आधा दुगुना बांट दिए, जोड़ने पर कितना पूरा नौ, और व्युत्क्रम करके जोड़ के देख लीजिएगा तो आधा मिल जाएगा। अब सवाल कहता है कि इन संख्याओं में से एक संख्या कौन है, तो आपको हम दोनों संख्या दे दिए, ई भी दे दिए, ई भी दे दिए। अब इन दोनों में से एक वो कौन है, तो जान लीजिएगा चार ऑप्शन में कोई एक ही ऑप्शन ऐसा होगा जो इन दोनों में से कोई एक होगा। देखो तीन कहीं नहीं दिख रहा है, छह दिख रहा है तो मार देंगे डी में आप। क्लियर है? आगे बढ़े, चलो यार थोड़ा पानी लगेगा, आगे बढ़ते हैं। चलो बोर्ड देखो यार, ब्लैक नहीं रख रहे हैं, व्हाइट ही रख रहे हैं। अच्छा हमें हमारे हिसाब से अच्छा हमें आ, क्या व्हाइट ही लग रहा है। देखो दिन भर यार ब्लैक ही पर पढ़ाते रहते हैं ना, थोड़ा सा सोचते हैं कि थोड़ा मन फेर पढ़ाए, थोड़ा पढ़ाने में मन लगता है। चलो भाई तिहत्तर नंबर सवाल में देखते हैं क्या कहता है। एक स्कूल में 200 छात्र है, तो 200 में लड़का लड़की सब हो गया, सात बटा दस छात्र लड़का है, शेष कितना होगा इसका जी, इसका रेस्ट पार्ट कितना होगा, तो सात में से दस में सात घटाओ तीन और नीचे वाला ज्यों का त्यों, रेस्ट पार्ट तीन बटा दस होगा। तो साठ बटा दस लड़का है, मतलब तीन बटा दस लड़की होगी, छात्रा होगी। तो कह रहे छात्रा की संख्या बताओ, तो टोटल छात्र कितना है दो सौ, और इसका तीन बटा दस होगी लड़की शेष। तो लड़की क्या गो जीरो से जीरो काट दो, साठ आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं सवाल संख्या नेक्स्ट पे। लो भाई, लो सवाल संख्या चौहत्तर पे आ जा। कहता है यदि दो संख्याओं का योगफल 26 और उसका अंतर 12 है तो वर्गों का अंतर क्या होगा। It's very simple, दो संख्याओं का योगफल मतलब x plus Y कितना है 26, और अंतर का मतलब क्या x minus Y कितना है 12 है। तो आप समीकरण को सोल्व भी कर सकते हैं, अदरवाइज आप सोच भी सकते हो कि आखिर एक्स वाई की वह कौन सी वैल्यू होगा जो इस चीज को सेटिस्फाइड करे। क्या आप सोच पा रहे हैं जी? बोलो जल्दी से कितना होगा। देखो मैं बता रहा हूं, उन्नीस और सात होगा। मैंने तो सोच लिया, तो सर बड़ा जल्दी सोच लेते हैं भैया, जल्दी इसलिए सोच लेते हैं क्योंकि रोज हम प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है। <laughs> आप भी करोगे, आप भी सोच लोगे। तो सॉल्व करके निकाल लो या फिर सोचो ना किसको जोड़े तो 26 और किसको घटाएं तो 12, तो 19 7 26, 19 7 घट रहा है 12। सवाल कहता है वर्गों का अंतर बताओ, तो बोलो 19 का वर्ग कितना होता है तीन सौ इकसठ होता है ना जी, और सात का वर्ग कितना होता है उनचास, अंतर बोल रहा है तो तीन सौ इकसठ में से उनचास घटा दो, आंसर कितना बनेगा, तो ग्यारह में से नौ घटेगा, इकाई अंक दो वाला बनेगा, और देख लो यहां पर कौन है तीन सौ बारह। आगे बढ़े, बहुत अच्छी बात है, बंदा सब समझदार हो गया है। समझदार होने के साथ साथ मेहनती, पढ़ाई पे टाइम ज्यादा देना है, स्टडी पे टाइम ज्यादा देना है, क्योंकि जो पढ़ेगा सिलेक्शन उसी का होगा, मैं बता रहा हूं। और अपने आप को टिका के रखना है एकदम, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिए। कहता है यदि दो संख्याओं का गुणनफल इसके योग का तीन गुणा है और एक संख्या बारह है, दूसरी कितना? लो भाई, एक संख्या दिया है बारह और दूसर की संख्या हमसे क्या कर रहा है, पूछ रहा है, तो इसको एक्स नहीं बोल देंगे, एक संख्या बारह दूसरे की संख्या एक्स। अब क्या कर रहा है, दो संख्याओं का गुणनफल तो बारह एक्स, बारह एक्स, दो संख्या गुणनफल तो बारह एक्स, बारह एक संख्या दूसरी संख्या एक्स मान लिया। इसके योगफल का, अब बोलो योगफल कितना होगा दोनों संख्या का, तो योगफल होगा बारह प्लस एक्स, ठीक है। और क्या करें, योगफल का तिगुना है, ई तिगुना है, ई तीन गुना है, तो इसमें करो ना भैया, तीन से इसमें गुणा कर दो तो बराबर हो जाएगा। देखो ई तिगुना रहेगा तो उसमें तीन से गुणा करना। अब बोलो तीन से कट जाएगा कितने बार में, चार बार में। अब चार एक्स में से एक्स आके घटा तो कितना, थ्री एक्स, और three x is equal to twelve, तो एक्स का मान बोलो कितना, फोर। ऑप्शन नंबर कौन सा, सी हो जाएगा। क्लियर है? जोश ठंडा नहीं पड़ना चाहिए, मैं बता रहा हूं, कभी भी जो है जोश जो है आपको ठंडा आपका नहीं पड़ना चाहिए। एक बार कमेंट करके सारे लोग बताओ how is the जोश, जोश कैसा है भाई आपका, क्या टॉप पर है जोश, टॉप पर है कि बॉटम पर है? एक बार कमेंट करके जरूर बताना, जोश बचा है कि भाई पानी पानी हो गए, ठंडा हो गए, है ना। और मेरा ये सजेशन रहेगा जोश एकदम हमेशा टॉप पे होना चाहिए। एक बार जरूर कमेंट करके बताओ सारे लोग, ठीक है। क्या बोल रहा है?
अजीत चौहान बोल रहा है, देखो यार अजीत चौहान एक ही कमेंट को सुन रहे हैं, आप कुछ बार बार कर रहे हो, आपको ब्लॉक कर देंगे, वार्निंग है, अभी कर नहीं रहे हैं लेकिन ब्लॉक कर देंगे, वार्निंग है, ठीक है। भविष्य को कौन देखा यार, हो सकता है भविष्य में कल हम ही ना रहे, भविष्य को कौन देखा है। महामूर्ख यार, गजब प्राणी हो भाई, गजब प्राणी। ब्लॉक कर देंगे, it's warning, it's last warning, otherwise block कर देंगे, ठीक ना। भविष्य को कौन देखा यार, कल क्या होगा नहीं होगा, हो सकता है तुम्हारा सिलेक्शन हो जाए आपका ऑफलाइन खुलने से पहले, हैं। ये सब निगेटिव थॉट्स यार, मतलब बी पॉजिटिव, बी सीरियस, तभी एग्जाम होने वाला है आपका, निकलने वाला है। मतलब यार कुछ भी हैं। वैसे देखो कुछ लोग गुस्सा दिलाने के लिए करता है, लेकिन वो गुस्सा आएगा नहीं, मिजाज मेरा एकदम हरियर है, गदगद है ना, गुस्सा तो आएगा ही नहीं आपका, है ना। <laughs> चलिए टॉप पर है, बहुत अच्छी बात है। सेशन को शेयर वेयर करते रहिए, लाइक करिए, और जितने भी नए विद्यार्थी है चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, ठीक है। अब देखो कह रहे सर बड़ा बोलते हैं सब्सक्राइब कर लेंगे, तो बताओ मेहनत कर रहे हैं तो मेहनत आना किससे मांगेंगे आप बताओ। एक मजदूर जिसके यहां मजदूरी करेगा उसी से तो मेहनताना मांगेगा। हम मजदूरी किसके यहां कर रहे हैं? आपके यहां कर रहे हैं, तब मेहनताना किससे मांगेंगे? आपसे। दो रोटी मांगे किससे? आपसे मांगे, है ना। तो ये मेरा अधिकार है, जन्म सिद्ध अधिकार है, हम मांगेंगे, और नहीं दोगे ना तो जबरदस्ती छीन लेंगे, मैं बता रहा हूँ, लेकिन प्यार से छीनेंगे, है ना। आइए सवाल संख्या छिहत्तर पे आते हैं भाई। यदि दो संख्याओं का योगफल पंद्रह है और अंतर तीन है तो कह रहे दोनों संख्या बताओ। अब बताओ यहां पर दोनों जब ऑप्शन में है ना, नजर के सामने है ना, तो जिगर के पास कर लो। क्या? जिगर के पास कर लो। देखो कोई बेसिक तेसिक नहीं, कलम कुछ नहीं चलाना है, खाली ऑप्शन देखना है कि जोड़ने पर पंद्रह होना चाहिए और घटाने पर तीन होना चाहिए, कौन कौन होगा, तो ऑप्शन नंबर बी होगा। नहीं होगा नौ छह पंद्रह, नौ में छह घटाओ तो तीन आपका। आगे बढ़ते हैं, लीजिए सवाल संख्या हो गया सतहत्तर। लो भाई सवाल संख्या सतहत्तर क्या कहता है, आप सारे विद्यार्थी थोड़ा ध्यान दीजिए। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन, तीन क्रमागत सम संख्याओं के वर्गों का योगफल बयालीस है, तो मध्य का संख्या क्या है। देखो इसमें हम कॉन्सेप्ट क्या लगा रहे हैं, जबरदस्त वाला कॉन्सेप्ट क्या दे रहे हैं जरा देखिए। बोलो योगफल दिया है बयालीस, अब कई गो संख्या का योगफल दिया है मेरे प्रिय, बोलो जल्दी से, बोलो मेरे भाई, कै गो संख्या का योगफल दिया है बयालीस, तो कहोगे सर तीन गो संख्या का दिया है, तो तीन से भाग दे देंगे तो एवरेज निकलेगा। बोलो एवरेज निकलेगा चौदह।
अब कुछ विद्यार्थी इसमें संडे वाला महाभंडारा किए थे, इसमें एवरेज पढ़ाए थे और उसमें कंसेप्ट इसका दिए थे। वैसे मैं फिर से बोल दे रहा हूं, मैं फिर से बोल रहा हूं कि तीन गो संख्या है, ये ऑड है, ऑड है, तीन गो, पांच गो, सात गो, नौ गो। तो वैसी स्थिति में जो एवरेज होता है ना, जो एवरेज होता है ना, वो बीच वाली संख्या होता है। क्या एवरेज जो होता है वो बीच वाली संख्या के बराबर होता है। हमसे यही तो बोल रहा है कि मध्य वाली संख्या कौन है, तो एवरेज चौदह, चौदह इधर राइट आंसर। जब नंबर ऑफ टर्म ऑड हो तो एवरेज बीच वाली संख्या के बराबर होता है। मैं देखा सवाल में कि बीच वाली संख्या पूछ रहा तो तीन से भाग देके एवरेज निकाल दिए, उत्तर हो गए। आगे बढ़ो। मैंने इस बार महाभंडारा जो लगाया था ना संडे को, हर संडे को लगाते हैं, एक एक चैप्टर पढ़ाते हैं, उसमें मैंने बताया था। लो भाई सवाल संख्या अठहत्तर का था, दो सहभागियों एम और एन ने एक कार खरीदी। लो एम और एन दो गो पार्टनर है और मिल के कार खरीदा है। सुन लो, एम ने बतौर अपने हिस्से कार की लागत का तीन बटा सात का भुगतान किया। भैया देखो यहां पर लागत कितना है जरा देख लो, लागत कितना है जरा देख लो, कुल कार का सात है। अच्छा एम भुगतान किया कितना, तीन। सब लोग ध्यान दो, सात लागत टोटल कार का जिसमें एम भुगतान किया तीन, तो एन कितना किया होगा, तो सात में से तीन घटाओ चार। बात समझ में आ रहा है? टोटल लागत सात है जिसमें एम तीन भुगतान किया और एन चार अनुपात में भुगतान किया। अब करें एम ने एन की तुलना में इतना रुपया कम किया, तो बोलो भाई रेशियो एम का एन से कितना कम है, तो देख लो एक रेशियो कम है, एक कम है और यही एक बराबर इतना रुपया है। तो लिख लो एक बराबर इतना रुपया है, चूंकि एक बराबर कितना इकतीस हजार पांच सौ चालीस रुपया, इसलिए हमसे बोला कार की कुल लागत बताओ। तो कार की लागत सात अनुपात में ना है जी, तो सात अनुपात का मान निकालने के लिए सात से हम इकतीस हजार पांच सौ चालीस में गुणा कर देंगे और उम्मीद करते हैं सारे विद्यार्थी इसको गुणा कर सकते हैं। बताओ गुणा करने पर कितना आएगा, बता सकते हैं जी, है ना? तो सारे के सारे विद्यार्थी गुणा कर सकते हैं। चलिए भाई, आकाश मैथमेटिक्स पता नहीं लंबा चौड़ा क्या लिख रहे हो, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, बिल्कुल सही है। आगे बढ़े, चलिए तो इसको आप सारे के सारे विद्यार्थी गुणा कर दो, आंसर पकड़ में आ जाएगा। कितना होगा जी, बाईस जीरो सात सौ अस्सी नहीं आ रहा है, चलो हम ही कर देते हैं, गजब प्राणी हो भाई। जीरो सात चौक अट्ठाईस का आठ दो और सात पचे पैंतीस और दो सैंतीस की सात तीन तीन और सात एकम सात तीन दस का जीरो, दस का जीरो एक और सात तीन इक्कीस और एक बाईस। बोलो बाईस जीरो सात सौ अस्सी नहीं है, बाईस जीरो सात सौ अस्सी नहीं, ऑप्शन नंबर सी होगा। कैसे नहीं आ रहा है, बहुत पिटाई होगा।
चलो भाई आगे बढ़ते हैं। ये रहा सवाल संख्या उनासी। एक्यूरेसी भी होना चाहिए, ऐसा नहीं कि एक बार बनाए गलती हो गया, दोबारा बनाए फिर गलती हो गया तो मामला फंस जाएगा। एक्यूरेसी का मतलब शुद्धता, एक बार बनाए तो सही हो जाए, और शुद्धता, एक्यूरेसी, दूसरी नंबर चीज बोलते हैं स्पीड, ये सब पढ़ाई से आता है, सॉरी रिवीजन करने से आता है। जितना ज्यादा बार प्रैक्टिस करेंगे उतना ही कह सकते हैं आपका स्पीड और एक्यूरेसी बनेगा। ठीक है भाई, आइए हर हर महादेव। बिल्कुल भाई, कहता है किसी, लो भाई पिज्जा, मुंह में पानी आ गया होगा, लेकिन मेरा तो बिल्कुल नहीं, पिज्जा हमको पसंद नहीं है, बेकार फालतू बाहियात। आप कहोगे सर पिज्जा के बारे में ऐसे बोले तो पिज्जा का मार्केट फिर गिरेगा नहीं, <laughs> तो हमें बढ़िया नहीं लगता है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। किसी पिज्जा का टू थर्ड भाग का मूल्य इतने रुपए हैं। एक बात बताओ भाई, दो बटा तीन भाग बराबर यही कर देते हैं, दो बटा तीन भाग बराबर इतना। एक बात बताओ, दो से कटेगा एक बार में और दो से कटेगा डेढ़ सौ बार में। तो एक बात बताओ, एक भाग बराबर तीन जाके गुना हुआ डेढ़ सौ में, एक भाग बराबर कितना, तीन जाके डेढ़ सौ में गुना हुआ साढ़े चार सौ रुपया, ठीक है। एक भाग साढ़े चार सौ मतलब पूरा पिज्जा साढ़े चार सौ रुपये का, साढ़े चार सौ रुपये का पूरा पिज्जा है एक भाग। तो कहता है कि पिज्जा का तीन बटा पांच भाग का मूल्य बताओ, तो तीन बटा पांच से गुना कर दिए साढ़े चार सौ में, बोलो जल्दी काट के तीन से कटेगा, पांच से कटेगा नब्बे बार में, और नब्बे तो ये दो सौ सत्तर रुपये डी नंबर ऑप्शन हो गया। आगे बढ़े, आगे बढ़े, चलिए चलो कुछ लोग लिख रहा है मुझे भी बढ़िया नहीं लगता है बट मेरी वाली बहुत खाती है, है ना, बढ़िया है वो तो आपकी वाली को और बढ़िया है कि अगर अगर ये बंदा खाता तो क्या होता, एक पिज्जा लेते तो कुछ शेयर वेयर हो जाता आपका, भले ही आप वन फोर्थ ही खाओ लेकिन बढ़िया है, वो तो फायदे में रहेगी, पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट खाएगी, है ना। कहते हैं जब एक के, जब प्लाई बोर्ड के इतने सेंटीमीटर मोटाई वाले, देखो प्लाई बोर्ड के इतने सेंटीमीटर में दिया है, याद रखना सेंटीमीटर में दिया है, मोटाई वाले चार सौ बहत्तर टुकड़े एक दूसरे के ऊपर रखे जाते हैं। मतलब क्या है कि एक प्लाई 0.23 मोटाई वाला है और उसी पर प्लाई पे प्लाई, प्लाई पे प्लाई, प्लाई पे प्लाई, प्लाई पे प्लाई, मतलब रखा जाता है, ठीक है। प्लाई का ढेरी, प्लाई पे प्लाई, प्लाई पे प्लाई रखा जाता है। कै गो, चार सौ बहत्तर गो। तो इस प्रकार बने स्तंभ की ऊंचाई मीटर में बताओ भाई, ऊंचाई बताना है मीटर में, तो इट्स वेरी सिंपल. एक गो प्लाई का मोटाई कितना है, 0.23 सेंटीमीटर, तो बोलो 100 से भाग देंगे तब मीटर में बदलेगा। एक प्लाई की मोटाई पता चल गया, एक प्लाई की, एक प्लाई की मोटाई, और प्लाई पे प्लाई ऐसा कै गो रखा गया है, चार सौ बहत्तर गो प्लाई रखा हुआ है। तो भाई टोटल हाइट यहां से यहां तक कितना होगा, ऊपर से नीचे तक, तो कुछ नहीं, बस चार सौ बहत्तर से गुणा कर दो।
क्लियर है? अब ऐसा उम्मीद करते हैं कि आप सारे के सारे विद्यार्थी इसका आंसर कर सको। कैसे करिएगा? तो देखो चार सौ बहत्तर को तेईस से गुणा कर दो पहले, ठीक है? तो गुणा जब करिएगा तो एक सौ आठ पांच छह आ रहा है। क्लियर है? क्या करना है? चार सौ बहत्तर को तेईस से गुणा। अब देखो दो अंक के पहले डेसिमल पहले से था, और सौ से भाग देने का मतलब दो अंक के पहले डेसिमल और हो जाएगा, यानी कुल मिला के चार अंक के पहले डेसिमल मार दो, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आगे बढ़े। हाँ, रिंकिया के पापा, एकदम सही बात है, जहर बताते हुए हमारे सर। ये मत ओपन कर देना कि जहर पिला रहे हैं, पता चलेगा तो वो टपक गया तो फिर हमको सर जहर पिलाए थे। ये जो जहर है ना यार, ये अमृत रूपी जहर है, आपके पूरे लाइफ को अमर कर देगा। आपको कह सकते हैं पूरा जीवन रोटी खिलाएगा, आपको ही नहीं आपके वाली को, वाले को, आपके पूरे परिवार को, ठीक ना। ये अमृत रूपी जहर है आपका। चलो देखो, पीते हैं अमृत रूपी जहर। इक्यासी नंबर कहता है भाई तेईस सही दो बटा सात मीटर लंबाई की पंद्रह छोटी छड़ों को जोड़कर एक बड़ी छड़ बनाई जाती है, तो बड़ी छड़ की लंबाई कितना? It's very simple. बोलो एक छड़ का लंबाई कितना है तो गुना करो तेईस सते एक सौ इकसठ, तेईस सते एक सौ इकसठ और दो एक सौ तिरसठ बटा सात। एक छड़ का लंबाई है एक सौ तिरसठ बटा सात मीटर। अब ऐसा ऐसा पंद्रह गो छड़ को जोड़ा जाता है तो कितना लंबा छड़ होगा, तो पंद्रह से गुना कर दो, ठीक है। अब देखो मेरे भाई यहां पर क्या करना है, सब लोग ध्यान देना। देखो एक सौ तिरसठ को कॉमन क्यों, इस समय गुना में थोड़े कॉमन लिया जाता है। एक सौ तिरसठ गुणा आप पंद्रह कर दो भाई, एक सौ तिरसठ गुणा पंद्रह कर दो तो सोलह सौ तीस और आठ सौ पंद्रह, चौबीस सौ कितना हो जाएगा पता है, पैंतालीस हो जाएगा। आप करो ना गुना, मैंने कर लिया। और सात से भाग देना है तो सात से भाग देंगे, सात या इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस और छः पाँच पैंसठ है तो सतना में तिरसठ है और दो बटा सात। देखो तीन सौ उनचास पूर्णांक दो बटा सात आएगा, ऑप्शन नंबर कौन सा, सी हो जाएगा। क्लियर है? It's very simple कि एक वो छड़ का लंबाई इतना दिया है, अब पंद्रह को छड़ वैसे जोड़ा जा रहा है तो टोटल लंबाई कितना हो जाएगा, तो पंद्रह गुना एक छड़ की लंबाई कर दो। चलो आगे बढ़ते हैं। पेन पेपर रखिए और कैलकुलेशन करिए और हमसे आप जल आगे उत्तर बताने का प्रयास करिए, क्योंकि हमें समझाना भी रहता है, ठीक ना। चलो सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी दो अंकों की अभाज्य संख्याओं का अंतर कितना? लो भाई, दो अंकों की अभाज्य संख्या, दो अंकों की अभाज्य संख्या, अभाज्य से सारे विद्यार्थी परिचित हैं। अभाज्य का मतलब प्राइम नंबर जो एक और स्वयं से सिर्फ कटता है, एक और खुद से कटता है। तो बोलो सबसे बड़ा अभाज्य संख्या दो अंक का कौन होता है जी? दो अंक का संतानवे होता है, कल बताए थे हम। और सबसे छोटा दो अंक का अभाज्य संख्या होता है ग्यारह होता है।
ठीक है, सवाल कहता है अंतर बताओ, तो संतानवे में से ग्यारह घटा दो, आंसर क्या होगा, छियासी होगा। ठीक है, आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं मेरे भाई, सब लोग ध्यान दो यहां पर। जोश ठंडा हो रहा है क्या है? लो भाई, कह रहे चार अंकों वाली सबसे बड़ी संख्या क्या है जो उनचास से पूर्णतः विभाज्य है। चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या, तो एक बात बताओ, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या कोई आपसे पूछेगा तो बताइएगा, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं, नॉर्मली बोलो चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या नाइन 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 नाइन, चार को नौ लिख देंगे। अब कहता है कि उनचास से पूर्णतः विभाजित होगा कौन संख्या है, तो आप क्या करो उनचास से आप इसमें भाग कर दो। ठीक है, जैसे बेसिक कंसेप्ट ये इस टाइप के सारे के सारे सवाल ऐसे बन जाता है। ठीक है, क्या करें, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या कौन है जो उनचास से कटेगा, तो पहले उनचास से इसमें आप भाग दो, बोलो भाई उनचास दूना कितना, अंठानवे, तो शेषफल एक बचा, भाग नहीं लग रहा है, एक बचा। अब नौ उतारे तो भाग नहीं लग रहा है तो जीरो, अब फिर नौ उतारे तो भाग तो अब लगेगा, उनचास से भाग लगाओ चार बार में तो कितना होगा भाई, एक सौ छियानवे ना होगा जी। तो बोलो शेषफल कितना बच गया, तीन बच गया, शेषफल तीन बच गया। अब देखो उनचास से ये संख्या कटने वाला नहीं है, अगर कटने वाला रहता तो क्या बचता शेषफल, जीरो बचता, जीरो बचता, कटने वाला का मतलब जीरो, लेकिन नहीं तीन बच रहा है। तीन शेषफल बचने का मतलब ये है कि तीन इसमें एक्स्ट्रा है, तीन इसमें एक्स्ट्रा है। हाँ, अगर तीन घटा लेते हैं तब जो संख्या मिलेगा वो उनचास से कटने वाला होगा। तो देखो इस टाइप के सारे सवाल में हम क्या करते हैं, शेषफल जो मिलता है उसको घटा लेते हैं, तो तीन घटा लो तो जो मिलेगा वो उनचास से कटने वाला होगा। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। लो भाई सवाल संख्या चौरासी पे आप सारे विद्यार्थी आ जाइए, सब लोग ध्यान दीजिए। देखिए सवाल संख्या चौरासी कहता है चार अंकों की वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो इतना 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 से विभाज्य है। तो सबसे पहले एक बार आप सारे के सारे विद्यार्थी इसका एलसीएम बताओ, सबसे पहले एक बार सारे के सारे विद्यार्थी इसका एलसीएम बताओ कितना होगा भाई। जहां तक मैं देख पा रहा हूं 600 होगा क्या जी? देखिए कितना इसका एलसीएम होगा, 300 तो नहीं होगा, 340 से नहीं कटेगा, है ना, 600 होगा इसका एलसीएम। ठीक है, एक बार कमेंट सेक्शन देख लेते हैं लोग का कितना एलसीएम आया है। एक बार जल्दी से एलसीएम सारे विद्यार्थी बताइए कितना आया है। तो जहां तक मैं देख पा रहा हूं कि 600 आपका होगा एलसीएम। ठीक है, 600 होगा। अब कहता है चार अंकों की वह बड़ी से बड़ी संख्या बताइए जो 600 से विभाज्य है। तो 600 से विभाज्य होने वाला सबसे बड़ी संख्या, ऑप्शन डायरेक्ट देखो ना भाई, छियानवे ही सौ होगा। अब बताओ छह से बानवे कटेगा नहीं कटेगा, छह से चौरानवे कटेगा नहीं कटेगा, छह से नब्बे कटेगा, पंद्रह छक नब्बे और सोलह छक छियानवे, तो छह सौ से ई भी कट रहा है, ई भी कट रहा है, लेकिन सवाल कर रहा है बड़ी संख्या इसलिए ई नहीं होगा, बड़ा ई है तो आंसर ई हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं भाई, आगे बढ़ते हैं लोग। सवाल संख्या पचासी क्या कहता है, जरा सारा विद्यार्थी ध्यान दो भाई। लीजिए भाई, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो अट्ठासी से पूर्णतः विभाज्य है। तो देखो बेसिक तरीका क्या होगा भाई, बेसिक तरीका क्या होगा, बेसिक क्या होगा, तो अट्ठासी से हम क्या करेंगे पता है, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या 999 में आप भाग देंगे। अभी हम बेसिक वाला तरीका पीछे के सवाल में पढ़ाए हैं, तो इस तरीके से आप बनाना, ठीक है। और सर आप तब क्या करोगे, तो हम एक और कंसेप्ट यहां पर देते हैं जबरदस्त वाला, सुनना। अट्ठासी से विभाज्य होने का मतलब क्या है, ग्यारह और आठ से भाग लगना। क्या, ग्यारह और आठ से भाग लगना। अब यहां पर देखो कौन संख्या बड़ा से बड़ा है, कौन ऑप्शन बड़ा से बड़ा है जो ग्यारह से भी भाग लगेगा और आठ से भी भाग लगेगा। तो मेरा नजर चला गया, क्या मेरा नजर चल गया कि ग्यारह से कटे वाला सिर्फ एक ही गो तो ऑप्शन है, यहां पर ए दिख रहा है। देख लो जरा, ग्यारह में निन्यानवे, ग्यारह चौके चौवालीस, ग्यारह से कट रहा है। अब देखो ना आठ से भी कट रहा है, आठ का विभाज्यता का नियम क्या होता है, लास्ट थ्री डिजिट आठ से कटना चाहिए। तो आठ से भाग दे के देख लो आपका ये आ, ये भी कट रहा है, आपका नौ सौ चौवालीस भी कट रहा है, तो ग्यारह से भी कट रहा है, आठ से भी कट रहा है, तो यही सबसे बड़ी संख्या होगी जो अट्ठासी से कटेगा। आंसर ये मारो। तो सेकंड वाला जो मैंने सोच बताया वो बहुत जबरदस्त है, ऐसे बेसिक से भी आप चाहे तो बना सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, और ये रहा आपका नेक्स्ट सवाल छियासी नंबर। लो भाई छियासी नंबर आप देखिए क्या कहता है, लोगों का मनोबल हाई है कि गिर गया, डाउन हो गया? नहीं, गलत बात है। देखो यार अब मिजाज जो है थक गया, लेकिन फिर भी आपके लिए पढ़ा रहे हैं, है ना। रख हौसला, वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। थक के ना बैठ ये मेरे मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। चलो यार बहुत अच्छी बात है रजनीश कुमार, बिल्कुल सही बात है।
चलिए आगे बढ़े। और देखिए सब लोग को मैं बता रहा हूं ये बात कि आप एकदम लाइव रहो, और सिर्फ एक दिन नहीं, ये गलत बात है। कल देखो संख्या ज्यादा था, आज कम हो गया, एकदम गलत बात है। इसका मतलब आप अपनी मंजिल से पीछे हट रहे हो। मंजिल और आपके बीच का जो गैपिंग है ना, वो आपका बढ़ता चला जा रहा है। फिर सिलेक्शन ना होगा तो हमें मत कहना, ठीक है। तो डेली जो है आप एकदम लाइव रहिए, और आपकी संख्या अगर ज्यादा रहता है तो हमें भी एनर्जी मिलता है और आपके लिए हम अच्छा करेंगे। तो चलो यहां पर जो है अभी छुट्टी नहीं हो रहा है, बता रहे हैं, ठीक है। चलो आते हैं सवाल संख्या नेक्स्ट पर। चार अंकों की वह बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो इतना से पूरा पूरा विभाज्य है। एक बात बताओ भाई, सबसे पहले तो इन सब का एलसीएम निकालेंगे, लेकिन एगो लॉजिक बताएं, आंसर है ना एग्जाम पता करना है, तो लॉजिक को बता रहे हैं, जरा सुनना। ये सब ये सब जो है ना जहर वाली कंसेप्ट एकदम है। सुनो यहां पर देखो, तीन से भी कट रहा है, तीन से भी कट रहा है, तीन से भी, तीन से भी। इसका मतलब यह है कि जो बड़ी से बड़ी संख्या चार अंक वाला होगा वो भी तीन से कटेगा। अब देखो तो तीन से कटे वाला कौन ऑप्शन है, नौ सात सोलह और तीन उन्नीस, तीन से नहीं कटेगा। नौ सात सोलह अंक को जोड़ रहे हैं, तीन से नहीं कटेगा। नौ सात सोलह एक सत्रह, तीन से नहीं कटेगा। नौ सात सोलह दो अठारह, अंकों का योगफल अठारह आया मतलब तीन से कट जाएगा। तो आंसर कौन होगा, डी होगा। होगा कि नहीं होगा? है? हाँ, एक शशांक चौहान जी बोल रहे हैं कि सी नंबर ऑप्शन भी ग्यारह और आठ से कट रहा है, कितना, संतानवे सौ अड़सठ। और वहां पर आपने देखा कि निन्यानवे सौ चौवालीस भी कट रहा है। देखो अट्ठासी से ही भी कट रहा है, अट्ठासी से ही भी कट रहा है। तो सवाल में क्या पूछा था, बड़ी से बड़ी संख्या कौन है, तो बड़ी संख्या ई है कि ई है, ई ना है जी, तो इसलिए आंसर इसको किए थे। उम्मीद करते हैं आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, इसका आंसर क्या होगा, ये हो जाएगा डी नंबर। क्योंकि देखो ना एलसीएम भी करके बना सकते हैं, जैसे पीछे का सवाल बताए ना, तो सबसे बेहतरीन सोचे कि तीन से सब कट रहा है, मतलब बड़ी से बड़ी संख्या भी तीन से कटना चाहिए। और किस्मत है कि तीन ऑप्शन जो है तीन से कटने वाला नहीं है, एक एक ऑप्शन तीन से कटने वाला है, मार देंगे। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। कोई डाउटेबल कमेंट भी है जी? हैं क्या? चलिए आगे बढ़ते हैं। अरे भाई ब्यूटी राज क्या है, I am new student. चलो कोई बात नहीं यार, नया हो पुराना हो जम के पढ़ो। हैं? <laughs> बड़ी से बड़ी संख्या पूछा गया था, हाँ बिल्कुल, बड़ी से बड़ी संख्या पूछे तो बड़ा वाले आंसर करना। हो सकता है कि ऑप्शन दो दो वो मिल रहा हो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। अब बोल दिया बड़ा था बड़ा वाले को मार दो, बोल दिया छोटा तो छोटा वाले को मार दो, ठीक है।
हाँ बिल्कुल हो जाएगा कवर। रोहित सिंह सुनो, छह अंकों की बड़ी संख्या प्राप्त करने के लिए इतना में क्या जोड़ा जाना चाहिए? लो भाई, इसमें क्या जोड़े कि छह अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या प्राप्त हो जाए। It's very simple. आप बताओ छह अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या होता क्या है? बड़ा सिंपल है, छह गो नौ लिख दो। देखो ये छह अंकों की सबसे बड़ी संख्या, और ये प्राप्त करना है, ये प्राप्त करना है मेरे प्यारे, ये प्राप्त करना है, बराबर में इतना आना चाहिए। तो कहता है जानते हो तेरह छप्पन बयालीस में, तेरह छप्पन बयालीस में कह रहा है क्या जोड़ना चाहिए, यही कह रहा है तेरह छप्पन बयालीस में क्या जोड़े, what plus x मैंने कर दिया कि छह अंक की बड़ी से बड़ी संख्या में बराबर में इतना। अब बोलो एक्स का मान निकालने के लिए इसको ले जाके क्या करेंगे, घटा देंगे, इसको ले जाके घटा देंगे, तो घटाओ नौ में से दो घटेगा सात, नौ में से चार घटेगा पांच, ठीक है, और फिर नौ में से छह घटेगा तीन, तीन, फिर नौ में से पांच घटेगा चार, आंसर सी हो जाएगा। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल ये रहा तुम्हारा सवाल संख्या अठासी। लो भाई सवाल संख्या अठासी क्या कहता है, जरा आप सारे विद्यार्थी ध्यान दीजिए। कहते हैं चार अंकों वाली सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो उनचास से पूर्णतः विभाज्य है। देखो ये सवाल, ये सवाल अभी हम पहले बताए थे, रिपीट है ये, ये सवाल रिपीट है, अभी थोड़ी देर पहले हम बताए थे, दो तीन मिनट पहले, पीछे का तीन चार सवाल पहले। आगे बढ़ते हैं, सवाल संख्या नवासी पे सारे विद्यार्थी आ जाइए। सवाल संख्या नवासी पे सैंतालीस से विभाज्य होने वाली चार अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या है? लो भाई चार अंकों की सबसे छोटी संख्या, एक बात बताओ चार अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या है? एक पर तीन जीरो, ठीक है। अब कहता है कि सैंतालीस से विभाजित होने वाला भाई कौन है चार अंकों की सबसे छोटी संख्या? अब सैंतालीस का तो कोई फैक्टर होता नहीं है, अट्ठासी का था आठ गुना ग्यारह तो उस कंसेप्ट लगा दिए थे, लेकिन सैंतालीस का तो कंसेप्ट होता नहीं, तो भाग दो सिंपली। चलो भाग देते हैं फट से, तो सैंतालीस दूना कितना चौरानबे, बचेगा छह पर जीरो साठ, तो सैंतालीस से कम सैंतालीस, बोलो शेषफल कितना बचा तेरह। अब कहता है सैंतालीस से विभाजित होने वाली चार अंकों की सबसे छोटी संख्या। देखो संख्या आप कैसे निकाल सकते हैं जरा ध्यान दीजिएगा। दो तरीका होता है संख्या निकालने का सैंतालीस से कटने वाला, एक तो तेरह घटा दो, एक हजार में शेषफल को घटा देंगे तो सैंतालीस से कटने वाला मिल जाएगा। अब दूसरा नंबर चीज सुनो, दूसरा नंबर चीज बोलो, इसमें डिफरेंस कितने का होता है? सैंतालीस तेरह में कितने का डिफरेंस है जी? चौंतीस का डिफरेंस है, तो चौंतीस जोड़ दो, चौंतीस जोड़ दो, तब भी जो संख्या मिलेगा ना वो सैंतालीस से कटने वाला होगा। फिर से बोल रहे हैं सैंतालीस से कटने वाला संख्या दो तरीके से निकलेगा, तेरह घटा के और नहीं तो इन दोनों का डिफरेंस चौंतीस से चौंतीस जोड़ के। देखो सर तो कौन मारे, ई मारे कि ई मारे? तो बाबू सुनो सुनो, यहां पर इसमें अगर हम तेरह घटा देते हैं तो संख्या चार अंक में रह पाएगा? जरा सोचो ना सब लोग, नहीं रह पाएगा। हमसे पूछ रहा है कि चार अंकों की संख्या बताओ, तो आंसर ये तो नहीं होगा क्योंकि चार अंक में नहीं रह पाएगा। तो आंसर कौन होगा? एक हजार चौंतीस। देखो चार अंक की सबसे छोटी संख्या है जो सैंतालीस से कटने वाला है, मार दो सी में। क्लियर है जी? चलो भाई आगे बढ़े। लो भाई चलो नब्बे नंबर सवाल सीखो। तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या कौन सी है जो दस, आठ और बारह से पूरी तरह विभाज्य है? तो सबसे पहले एक तो कंसेप्ट ही हो सकता है कि दस, आठ और बारह से पूरी तरह विभाज्य है, तो सबसे पहले इसका हम एलसीएम कर लेंगे और मैं देख पा रहा हूं कि इसका एलसीएम 120 होगा। क्लियर है? अब आपको यही बताना है कि तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या कौन है जो 120 से कटेगा। तो बारह आठ छियानवे, बारह आठ छियानवे मार देंगे बी नंबर ऑप्शन। नहीं जी, अरे बारह आठ छियानवे मार दो, खत्म। आगे बढ़ते हैं भाई, देख लो जरा। देखो कुछ विद्यार्थी बोल रहे हैं ऑप्शन से, देखो पीछे वाला सवाल में ऑप्शन से बोल रहे हैं, सैंतालीस वाला सवाल ऑप्शन से नहीं होगा। हाँ सैंतालीस से डायरेक्ट भाग देके बना सकते हैं। अब सोचिएगा थोड़ा और शॉर्ट हो जाए तो नहीं होगा क्योंकि सैंतालीस का कोई फैक्टर नहीं होता है। अट्ठासी वाला में शॉर्ट इसलिए हो गया था क्योंकि अट्ठासी का फैक्टर होता है ग्यारह और आठ। ठीक है, आइए सवाल संख्या इक्यानवे पर आप सारे विद्यार्थी आइए। तो वो छूट गया क्या जी? ना ना, पीछे वाला क्या था, ना भी ना था। चलो भाई, अरे एक लिख रहा है मुझे गर्व है सर आप मेरे गांव से। ये कौन लड़का लिख रहा है भाई? <laughs> चलो हाँ, रोज क्लास साढ़े आठ बजे चलता है। वकील रंजन जी आगे बढ़ो। यहाँ पर चार अंकों वाली सबसे छोटी संख्या ज्ञात करे जो एक पूर्ण वर्ग है। मार दो सटाक एकदम दस सौ चौबीस। याद रखना, ये सब याद रखना है। चार अंकों की सबसे छोटका पूर्ण वर्ग दस सौ चौबीस है जो बत्तीस का स्क्वायर होता है। बत्तीस से पहले आप जाइए इकतीस, इकतीस का स्क्वायर करिए, पता है कितना? नौ सौ इकसठ तीन अंक में होता है, देख लो। तो चार अंकों की सबसे छोटा वाला स्क्वायर नंबर क्या होता है? दस सौ चौबीस, जो बत्तीस का स्क्वायर होता है। इससे जस्ट पहले इकतीस का अगर आप स्क्वायर करते हैं तो देखो ये चार अंक में नहीं है, तीन अंक में। ठीक है, आगे राजू कुमार, गणेश भाई, ज्योति प्रकाश, अजय, गंगा सागर, संजीव, Jyoti Prakash, Tej guide, sorry tech guide. आगे बढ़ते हैं भाई। चलो गगन पांडे भाई आ गए हैं, बहुत अच्छी बात है पांडे जी। आगे बढ़ते हैं। बानवे नंबर सवाल आप सारे विद्यार्थी ध्यान दीजिए। कहता है वह छोटी से छोटी छह अंकों वाली संख्या ज्ञात करे जो अट्ठारह का। ले भाई एकदम मार देना है, एकदम जल्दी से इसको मार देना और बिल्कुल एकदम जहर वाली कंसेप्ट लगा के, क्या जहर वाली कंसेप्ट।
कंसेप्ट लगाकर मार देना है, लगाकर मार देना है, मर्डर कर देना है। सवाल का मर्डर, सवाल का मर्डर जहर से, है ना, सवाल का मर्डर जहर से भाई, देख लो एकदम सवाल का मर्डर जहर से आपका। सुन लो, देख लो, कहता है क्या कि छह अंकों की छोटी से छोटी संख्या कौन है जो 18 का मल्टीपल है। तो 18 का मतलब पता है क्या होता है, 9 गुना 2, मतलब जो 9 से कटेगा और 2 से कटेगा वही 18 से कटेगा। तो देखो कौन सा आंसर होगा, सी नंबर हो जाएगा। क्यों? अंकों का योगफल सारे विद्यार्थी जोड़िए, 9 आ रहा है जी, मतलब ये 9 से कटेगा, इकाई अंक सम है मतलब 2 से भी कट जाएगा, तो 9 से भी कट रहा है, 2 से भी कट रहा है, तो यही 18 से कटेगा। बाकी कोई ऑप्शन देखो 9 से नहीं कटेगा, ये 9 से कटेगा, 9 से ये आपका कटेगा, देखो 9 से कटेगा और 2 से भी, ये भी 18 से कट रहा है, ये नहीं कट रहा है 18 से। तो सर 18 से कटे वाला तो बी नंबर ऑप्शन भी है, सी भी है, लेकिन आप सी को क्यों मार रहे हो? तो देखो छोटी से छोटी है, इससे ये छोटा है, हमसे छोटा वाला पूछ रहा है, इसलिए ई गलत हो जाएगा और ई सही हो जाएगा। आगे बढ़ो भाई, मर्डर हो गया बानवे नंबर का। लो 93, क्वेश्चन नंबर 93 सब लोग ध्यान दीजिए। कहता है निम्नलिखित में से कौन सी एक परिमेय संख्या नहीं है। देखो परिमेय संख्या नहीं, इसका मतलब जानते हो क्या होगा? इसका मतलब होगा अपरिमेय संख्या। क्या भाई? अपरिमेय संख्या। ओके सर, अपरिमेय संख्या होता क्या है? तो इट्स वेरी सिंपल। देखो रूट वाली, रूट वाली और सिंबल वाली, ध्यान दो यहां पर, जो रूट वाली संख्या होता है ना और सिंबल वाली जो संख्या होता है ना, उसी को हम बोलते हैं अपरिमेय संख्या। तो कहता है कि परिमेय संख्या नहीं इसमें कौन है, मतलब अपरिमेय कौन है? तो पाई, पाई याद रखना, पाई एक अपरिमेय संख्या। क्यों भाई? तो पाई एक सिंबल है, पाई एक सिंबल है, और सिंबल क्या होता है? हमेशा इरेशनल होता है। आगे बढ़े, चलिए बहुत अच्छी बात है, आगे बढ़े। अब बाकी सब देखो, सत्रह सौ अट्ठाईस का बारह होता है, बारह बटा एक, अब दशमलव हटाएंगे तो बटा में zero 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 आएगा ना जी, यहां भी दशमलव हटाएंगे तो जीरो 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 आएगा ना। तो देखो जो P बाई क्यू के रूप में रहता है, जान लीजिए P बाई क्यू के रूप में रहता है, उसी को बोलते हैं परिमेय संख्या, रेशनल नंबर, जहां पर Q is not equal to zero. तो देखो ई भी बारह बटा एक है P बाई क्यू के रूप में, दशमलव हटाएंगे ई भी P बाई क्यू के रूप में, ई भी P बाई क्यू के रूप में, मतलब परिमेय परिमेय परिमेय, तीन गो परिमेय, मतलब ई अपरिमेय नहीं है, अपरिमेय है। पाई एक सिंबल है और सिंबल हमेशा अपरिमेय होता है, रूट वाला हमेशा अपरिमेय होता है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, ये देख लो सवाल संख्या चौरानवे।
देखो भाई क्वेश्चन नंबर चौरानवे कहता है निम्नलिखित में से कौन संख्या अप्रमेय है, सॉरी अप्रमेय नहीं है। देखो अप्रमेय संख्या नहीं है, अप्रमेय है, लेकिन क्या लिखा है, अप्रमेय नहीं है, अप्रमेय नहीं है। देख लो अप्रमेय नहीं है, ये पूछ रहा है, एक मतलब जानते हो क्या होता है, एक मतलब हो गया परिमेय। अप्रमेय नहीं मतलब प्रमेय कौन है, आपको प्रमेय पूछ रहा है। प्रमेय का मतलब जो रूट से बाहर निकल जाए, क्या रूट से बाहर निकल जाए, यही ना जी। जो रूट में रह जाएगा वो तो होगा अप्रमेय, लेकिन कह कौन अप्रमेय नहीं है, मतलब जो रूट से पूरा पूरा बाहर निकल जाए। तो आपको देखना, देखो ये तो ऐसे ही छट गया क्योंकि ये तो अप्रमेय है, हमको प्रमेय पूछ रहा है। तभी तीन ऑप्शन में से देखना पड़ेगा कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसका एग्जैक्ट वर्गमूल होगा, मतलब रूट से बाहर निकल जाएगा। तो सर कैसे पता करेंगे, तो मेरे प्यारे आप सब लोग ध्यान दे दो, यहां पर कैसे पता होगा, जरा ध्यान दीजिए सब लोग। देखिए चौवन सौ अट्ठाईस जो है ना, इसका हम फैक्टर करेंगे। उम्मीद करते हैं सबको दिख रहा होगा, थोड़ा सा हम छोटा कर दिए, पतला कर दिए जानबूझ के, अगले में मोटा कर देंगे। देखो दो दूना कितना चार, और दो सते चौदह, दो एकम दो, दो चौके आठ। फिर देखो दो से लगाए दो एकम दो, दो तीन छह, दो पचे दस और दो सते चौदह। फिर भाई देखो पांच सात बारह तीन पंद्रह एक सोलह, ये नहीं होगा ना, आ, दो से किए। अच्छा आप किससे भाग लग रहा है भाई, सात से भाग लग रहा है, देखो तो जरा, नहीं लग रहा है जी, देख लो जरा भाग लगा के, सात से सात से सात से लग रहा है, सात एकम सात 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 छः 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 पाँच पैंसठ सत्तावन तिरसठ, नहीं लग रहा है। नौ से लग रहा है, नहीं ग्यारह से लग रहा है, सात तीन दस पाँच एक छः नहीं लग रहा है आपका, नहीं लग रहा है ना जी, नहीं लग रहा है। तो ये आपका जो है अप्रमेय है, रूट से बाहर नहीं निकल रहा है। चलो इसको देख लेते हैं, साठ चौरासी को देख लेते हैं, मोटा और कर देते हैं, साठ चौरासी को देख लेते हैं। तो देखो दो से भाग लेंगे तो कितना होगा, तीस सौ बयालीस आपका होगा। फिर देखो दो से भाग लगे तो पंद्रह सौ इक्कीस, अच्छा पंद्रह सौ इकतीस जानते हो उनचालीस का स्क्वायर होता है, उनचालीस उनचालीस, आंसर बी हो जाएगा। कहोगे सर ई का है, है? <laughs> ई क्यों, तो सुनो साठ चौरासी को हमने फैक्टराइज किया, तब फैक्टराइज किए तो दो देखो दो बार आया, अब पंद्रह सौ इक्कीस होता है उनचालीस का स्क्वायर, उनचालीस जो है उनचालीस का आपका आया, ठीक है, हाँ हाँ बता रहे बता रहे। तो ये दो दो बार आया, उनचालीस दो बार आया। अब इसका फैक्टर जो है जोड़ा में है, मतलब एक पूर्ण वर्ग संख्या है, तो इसका वर्गमूल आसानी से निकल सकता है। कितना, उनचालीस दूना अठहत्तर। तो देखो रूट से पूरा पूरा बाहर हो गया, मतलब यही प्रमेय है आंसर आंसर। लेकिन अगर ये तरीके से आप नहीं करना चाहते हैं तो एक और बेस्ट तरीका आपको हम देते हैं, आप सारे विद्यार्थी ध्यान दीजिए, बिल्कुल एकदम कह सकते हैं जहर वाली कंसेप्ट आपको हम दे रहे हैं, जरा ध्यान देना यहाँ पर। देखो भाई सीखो यहाँ पर, और मैं एक तरीके यहाँ पर याद रखना, यूनिट डिजिट के कंसेप्ट हम लगा देंगे। यूनिट डिजिट का क्या दो तीन सात आठ नहीं होता है किसी भी पूर्ण वर्ग का इकाई अंक, ठीक है, पूर्ण वर्ग का इकाई अंक दो तीन सात आठ नहीं होता है। अब देखो यहां पर क्या है, इकाई अंक आठ है, तो ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा, नहीं होगा। अब परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा तो रूट से बाहर नहीं निकलेगा, ये भी छट गया आपका। यहां पर देखो इकाई अंक दो है, इकाई अंक दो है, मतलब ये भी परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा तो रूट से बाहर नहीं निकलेगा, ये भी ऑप्शन छट जाएगा। अभी छटिए गया, ये छटिए गया, ये छटिए गया, तो आंसर कौन होगा, बी आपका होगा। क्लियर है? तो सेकंड वाला जो मेथड है ना, ये आपका बेस्ट है और इससे एग्जाम में सवाल जल्दी हो जाएगा, ठीक है। चलो भाई, जोश है कि ठंडा हो गया लोगों का, बचा हुआ है ना। चलो आते हैं पंचानवे नंबर सवाल क्या कहता है सुनिए। दशमलव के बाद देखिए तीन गो अंक है और उस पर रेकरिंग है, कहता है साधारण भिन्न में बदलो, प्रमेय में, प्रमेय मतलब पी बटा क्यू, तो दशमलव के बाद 125 लिख दिए। याद रखना नियम कि दशमलव के बाद जय गो अंक पे रेकरिंग होता है उतना गो नौ नीचे लिखते हैं, बस हो गया ऑप्शन नंबर सी आपका, ठीक है। देखो प्रमेय के रूप में लिखा गया P by Q, P by Q. आगे बढ़ते हैं अगला सवाल, ये रहा आपका छियानवे, सब लोग ध्यान दीजिएगा। लो भाई छियानवे नंबर सवाल, आप सारे विद्यार्थी ध्यान दीजिए, इसको करा भिन्न के रूप में लिखो, it's very simple. बोलो भाई फाइव जीरो टू फाइव, ठीक है। अब एक दो तीन अंक के पहले डेसिमल था तो नीचे में तीन गो जीरो लिखेंगे, काटो सब लोग, पच्चीस से कटेगा चालीस बार में, और पच्चीस से पता है कितने बार में कटेगा, दो सौ इक्कीस बार में कट जाएगा। सही बोले जी ना, आ, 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 पच्चीस से चालीस बार में, अब पच्चीस से कितने बार में कटेगा भाई, दो सौ एक बार में कटेगा। हाँ सोच रहे थे दो सौ एक लिखा गया दो सौ इक्कीस। चलो अब चालीस से हम इसमें भाग देंगे तो पांच पूर्णांक एक बटा चार ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आपका। क्या बोला राम कुमार ठाकुर सर, पीडीएफ पर विचार कीजिए, ये क्वेश्चंस आता है, पता नहीं क्या बोल रहे हैं। पीडीएफ तो देते हैं, पीडीएफ जो है टेलीग्राम पर आपको जो है क्लास के बाद दे दिया जाएगा, ठीक है, पीडीएफ टेलीग्राम पर क्लास के बाद दे दिया जाएगा।
नहीं, एक पेज में जैसा पीडीएफ हम दे रहे हैं वैसा ही होगा, फिर टाइप हम नहीं कराने वाले हैं, टाइप सवाल का नहीं कराएंगे। आप पीडीएफ रखो या आप बुक ले लो, ठीक है। वैसे टाइप कराने में फिर उसका करेक्शन करिए, काफी गिंजन हो जाता है, ठीक है। इसका जो है यूथ का हम ऐसे ही देंगे जैसे हम डेली दे रहे हैं हम, ठीक है। या तो बुक खरीद लो, नहीं तो पीडीएफ से काम चला लो आप, कोई जरूरी नहीं फोटोकॉपी कराने का। सुनिए, सबसे छोटा भिन्न इसमें से कौन सा है आपको बताना है। तो देखो भैया इट्स वेरी सिंपल, तीन बटा चार है, तीन बटा चार को जीरो पॉइंट सेवन फाइव भाग दे दिए जी। अब बोलो ये पांच बटा सात है, तो पांच बटा सात का मतलब कितना होगा, जीरो पॉइंट सात एक होगा ना जी। अब देखो ग्यारह बटा तेरह है, देखो भाई तो तेरह से भाग दो तो कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट एक सौ दस, तो तेरह आठ एक सौ चार, तेरह आठ एक सौ चार, चार है ना। चलो पॉइंट आठ लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो यहां पर नौ बटा ग्यारह है, तो इसको क्या होगा, जीरो पॉइंट एट। अब सुनो भाई, कहता है सबसे छोटा भिन्न क्या है, तो चारों ऑप्शन को मैंने दशमलव में लिख दिया भाग दे करके, ठीक है, भाग दे करके। अब बोल दो जीरो पॉइंट पचहत्तर है, इकहत्तर है, आठ है तो ये अस्सी से ज्यादा ही ना होगा जी, इधर भी होगा, तो आंसर कौन होगा, इकहत्तर वाला आपका होगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अरे रोशन राज क्या बोल रहे हैं आप, छियानवे गलत बताए, छियानवे गलत बताए हैं, ऐसा तो हो नहीं सकता है, मिस्टेक हो सकता है, अलग बात है। गलत यार सब बोल देता है, माथा खराब करता है, मारेंगे इतना ना, हम्म, इतना पीटेंगे ना, कोनो ठौर ठिकाना नहीं है। देखो भाई यहाँ पर सब लोग प्यार से बोलते हैं, टेंशन नहीं लेने का। गलत कैसे बताए हैं, ये सब आ जाता है का तो वो उल्टा सीधा करेगा। पच्चीस से भाग देंगे कितना बार में लगेगा, चालीस बार में। अब पच्चीस से इसको तनी भाग दो तो कितने बार में लगेगा, तो पच्चीस दूना पचास, आ दो उतारे तो भाग लेना पच्चीस से कम पच्चीस। अब चालीस से भाग दो तो चालीस पचे दो सौ, आ शेषफल बचा एक बटा चार। ठीक तो है रोशन राज, इसे यार ऐसे मत लिख दो, है ना, दिल को बड़ा तकलीफ पहुंचता है <laughs> कि सर आप गलत बता रहे हो। गलत यार देखो यहाँ पर अनुभव है, ये अनुभवहीन मास्टर साहब नहीं है साल दो साल वाला, है ना। बाल मेरा साइड का दूध को पक भी गया है जहां था, है ना, पता है हम चार से पांच साल से करा रहे हैं। ऐसा नहीं होगा, मिस्टेक हो सकता है, मिस्टेक हो सकता है लिखने पढ़ने में अलग बात है, लेकिन चलो कोई बात नहीं, जिस नजर से देखोगे दुनिया वैसे ही दिखेगी आपका। आगे बढ़ते हैं अंठानवे में।
नजर को बदलो नजारे बदल जाएंगे, कश्ती को बदलो किनारे बदल जाएंगे, सोच को बदलो तो भविष्य बन जाएगा। <laughs> चलो शायरी बन गया, आगे बढ़ते हैं भाई। देखिए कहता है इसका परमेयीकरण करना है भाई, परमेयीकरण करना है, प्रमेय करना है, it's, it's very simple, प्रमेय करना है। देखो प्रमेयीकरण का हम तरीके बता रहे हैं, कुछ नहीं करना है मेरे भाई। देखो ये जो नीचवा में है ना, उसके चिन्ह को बदल के आप ऊपर लिख दो भाई, नीचे में जो है ना चिन्ह को बदल को ऊपर लिख दो भाई, चिन्ह के बदल को आप ऊपर लिख दीजिए, ठीक है। अब देखिए यहां पर इसके नीचे में वर्गों का अंतर होता है, तो बोलो पांच का वर्ग कितना, पच्चीस, और रूट तीन का वर्ग कितना, तीन, घटा के लिख दो कितना, बाईस, बाईस। तो क्या होगा भाई, तो यहां पर हो जाएगा फाइव माइनस रूट थ्री बटा बाईस, ऑप्शन नंबर कौन सा, ए। ये परमेयीकरण का नियम मैं जो बोल रहा हूं तनी गौर से सुनिएगा। अरे लोग बोल रहे हैं छियानवे का बी होगा ना जी, हाँ लड़का लोग कुछ कुछ बोल रहा है छियानवे का बी होगा। अच्छा चलो छियानवे हम देख ले रहे हैं, फिर से हम देख ले रहे हैं। ये तो समझ गया फाइव माइनस रूट थ्री बटा बाईस, इतना समझ गया। देखो इसको पहले क्लियर कर दे रहे हैं, फिर हम छियानवे एक नजर डाल रहे हैं। चिन्ह है छियानवे का बी है। अच्छा ये सब जानते हो कौन है? ये सब बुक का कीड़ा आदमी है। देखें, अच्छा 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 अच्छा, थोड़ा सा हाँ मिस्टेक हो गया। देखो लिखने में ना मिस्टेक हो यार। देखो यहां पर ही समझ गए, चिन्ह बदल के ऊपर में लिख दो, नीचे में A square minus B square. चलो छियानवे एक बार हम देख ले रहे हैं, वो लिखने में मिस्टेक हो गया है। कहाँ गया, छियानवे ही है। हाँ देखो आ, नीचवा में क्या चालीस मिला था ना, नीचे में, नीचे में जी, तो नीचे में चालीस मिला था तो चालीस नीचे वाला ना आपका होगा, ठीक है। ये भावनाओं को समझो यार, गलत हम बता थोड़े रहे हैं, भावनाओं को समझो, है ना। नीचे में चालीस था, वो मेरा ध्यान इस पर नहीं जा रहा था, भावनाओं को समझिए। आगे बढ़ते हैं, गलत थोड़े थे हम। कहाँ पे थे जी, कितना नंबर, संतानवे हो गया, अंठानवे हो गया, निन्यानवे पे आ जा। ये क्या है भाई, हाँ? थोड़ा सा भाई अपने मोबाइल का पिक्सल बढ़ा लो अगर नहीं दिख रहा है तो, प्लीज कॉपरेट। निन्यानवे नंबर सिर्फ जो है थोड़ा फीका दिख रहा है, लेकिन घबराना नहीं है। कहता है निम्नलिखित में से किस संख्या का अपरिमेय वर्गमूल होगा, निम्नलिखित में से किस संख्या का अपरिमेय वर्गमूल होगा। इसका मतलब यह है अपरिमेय वर्गमूल होगा, मतलब रूट में रहेगा। क्या अपरिमेय का मतलब क्या? जो रूट में रहे, रूट में रहे। इसका मतलब यह है कि चार ऑप्शन में तीन गो ऐसा ऑप्शन होगा, क्या भाई, तीन ऐसा ऑप्शन होगा जो रूट से बाहर निकल जाएगा, मतलब पूरा पूरा वर्गमूल हो जाएगा तीन गो ऑप्शन का। और एक गो ऑप्शन ऐसा होगा जिसका वर्गमूल पूरा पूरा नहीं होगा, रूट के बाहर निकल जाएगा। देखो लॉजिक बताएं, जहर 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 पिलाएं, बोलो जरा जल्दी से, हैं जहर पीना है, बोलिए। देखिए बिल्कुल एकदम जहर वाली कंसेप्ट दे रहे हैं, जरा ध्यान देना सब लोग। देखो 25 यहां भी लास्ट में है, यहां भी 25 लास्ट में है, और यहां भी 25 लास्ट में है, और यहां भी 25 लास्ट में। क्लियर है? सारे ऑप्शन में 25 दिख रहा है, दिख रहा है। अब 25 के अलावे जो संख्या है ना उसको जरा ध्यान दीजिए। 25 के अलावे मेरे भाई 156 है। 156 को क्या करो, एक डिफरेंस में लिखो, एक डिफरेंस में लिखो तो यहां पर पता है 12 गुणा तेरह होगा, 12 गुणा तेरह होगा। देखो एक का फासला है, एक का फासला है। अब देखो भाई यहां पर 25 के अलावा 132 है। सीखो, बहुत बेहतरीन कंसेप्ट दे रहे हैं कि 132 को हम क्या लिख सकते हैं, 11 गुना 12 लिख सकते हैं। देखो एक का फासला है, यहां भी एक का फासला है। अच्छा 210 को कितना लिख सकते हैं जी, 210 को हम कितना लिख सकते हैं, दो सौ दस को कितना लिख सकते हैं, तो आ, तीन से भाग लगे सत्तर, तीन सत्तर सात दो और पांच, हाँ पंद्रह गुना चौदह लिख सकते हैं। बोलो चौदह गुना पंद्रह लिख सकते हैं, जरा ध्यान दो। तो देखो 25 अगर रहेगा लास्ट में दो डिजिट, सुनिएगा बहुत जबरदस्त कंसेप्ट दे रहे हैं कि 25 25 25 25 अगर होगा लास्ट में दो गो, तो शेष देखो 156 है, 132 है, 210 है, और यहां पर शेष कितना है 180 आपका है। तो शेष को आप देखिए कि वन डिफरेंस वाले फैक्टर में टूट रहा है कि नहीं। देखो टूट रहा है, यहां भी टूट रहा है और यहां भी टूट रहा है। इसका मतलब ये सब का पूरा पूरा वर्गमूल निकलेगा, याद रखना है सब का पूरा पूरा वर्गमूल निकलेगा। लेकिन यहां पर 180 जो है वन के डिफरेंस वाले फैक्टर में नहीं टूटेगा, इसलिए इसका पूरा पूरा वर्गमूल नहीं निकलेगा, और यही क्या होगा आपका अपरिमेय है ना। बिल्कुल जहर बताइएगा, कोई कैलकुलेशन करने का जरूरत नहीं है आप, ठीक है। लोग ठंडा पड़ गया क्या जी? नहीं ना। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, और ये रहा तुम्हारा सवाल संख्या 100, 100 जो मैंने निन्यानवे का बताया ना कंसेप्ट, ये सब कंसेप्ट लगाइएगा एग्जाम में, जल्दी सवाल बनेगा। लो भाई ये 100 नंबर सैकड़ा पर हम लोग पहुंच गए हैं।
ऐसे में 110 करा दिए हैं, कल 60 सवाल हम कराए थे, ठीक ना, लेकिन चलो कोई बात नहीं है। देखो भाई वन बाई क्या है, टू प्लस रूट थ्री है, ठीक है ना। अब कहता है कि इसका हर का परिमेय मान कितना है, मतलब परिमेयीकरण करना है। तो सीखो परिमेयीकरण का कंसेप्ट क्या है कि चिन्हा बदल दीजिए और ऊपर लिख दीजिए तो हो जाएगा टू माइनस रूट थ्री, और नीचे में होगा हमेशा वर्गों का अंतर। बोलो दो का वर्ग कितना, चार, और रूट तीन का वर्ग कितना, तीन, रूट तीन का वर्ग कितना, तीन, अंतर कितना होगा, एक होगा, नीचे में एक लिखेंगे, ये आंसर हो जाएगा। फिर से सुन लीजिए, रेशनलाइजेशन का क्या होगा, हाँ अगर यूनिट डिजिट लास्ट में दो को डिजिट पच्चीस पच्चीस नहीं न रहता तो फिर ये वाला कंसेप्ट जो मैंने बताया है वो नहीं लगता आपका, ठीक है। चलो, लेकिन मैंने देखा कि अरे चारों ऑप्शन में पच्चीस है तो क्यों ना कंसेप्ट लगा दे, करना नहीं पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं और ये रहा सवाल संख्या तुम्हारा 101। चलो भाई 101, हाँ देख ले रहा थोड़ा सा। चलिए भाई सोलू भाई मैंने आपको बता दिया, मैंने क्या बोला, हाँ अगर पूरा पूरा करना पड़ता, अगर 25 नहीं रहता तो। चलो देखो इसका रेशनलाइजेशन करना है तो धड़ से बता दो, अभी बताया ना चिन्हा बदल के ऊपर तो five minus two root three, ठीक है, और वर्गों का अंतर नीचे लिखते हैं ये रेशनलाइजेशन कंसेप्ट। बोलो पांच का स्क्वायर कितना, पच्चीस, और दो रूट तीन का स्क्वायर करो कितना, बारह, अब पच्चीस में से बारह घटेगा कितना, नीचवा में तेरह लिख देंगे। है कोई ऑप्शन जी, बी नंबर ऑप्शन। आगे बढ़ो भाई, आगे बढ़ो, वीर तुम बढ़े चलो, है ना। आ जाओ सवाल संख्या कितने पर, 102 पर। लो भाई 102 नंबर सवाल क्या कहता है, जरा ध्यान देना। देखो सबसे पहली चीज यहां पर ध्यान दीजिए, बेस में चार है जी, तो चार को आप दो का स्क्वायर लिख सकते हैं क्या, क्या नहीं लिख सकते हैं। अब पहले से पावर माइनस तीन बटा दो है तो याद रखना पावर और पावर क्या होता है, गुना हो जाता है। तो बोलिए दो से दो तो कट जाएगा। अब बोलिए दो के पावर कितना हो गया, माइनस तीन हो गया। अगर दो के पावर तीन होता प्लस तीन था आठ होता, लेकिन माइनस में होने की वजह से नीचे में आठ आ जाएगा, one by eight. Option number कौन सा, सी हो जाएगा। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, सवाल संख्या 103 पे आते हैं। लीजिए 103 नंबर सवाल सब लोग पी लीजिए। लो भाई दो बटा चार को हम क्या बोलते हैं जल्दी बताना, तो इसको बोलते हैं 0.5 और इसको बोलते हैं 0.6। ये क्या है, 0.5 है। 5 को 50 भी कर सकते हो, अच्छे को 60 भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो सवाल कहता है दिए गए विकल्प में से 0.50 और 0.60 के बीच आने वाला प्रमेय संख्या कौन है।
तो हम यहां पर विकल्प देखें, अब विकल्प देखने के बाद मेरा नजर पड़ा सीधे बी पर। वह सर आप आंसरवा याद किए हैं लगता है कि नहीं, मैथ का आंसर याद नहीं किया सर, मैं तर्क दे रहा हूं क्यों उस पे मेरा ध्यान गया, जरा सुन तो लो भाई। देखो सुनो, सोचो जरा यहां पर, अगर ये 20 होता, सोचो अगर 20 होता तो 20 बटा चालीस, 20 बटा चालीस एक बटा दो मतलब 0.5 होता। सोचो भैया यहां पर होता कि नहीं, अगर 20 अगर यहां पर लिखल रहतो हले तो आंसर कितना होता हले 0.50, ठीक है। लेकिन आप बताओ 20 थोड़े है, रियल में यहां पर 21 है, मतलब 20 से ज्यादा है। अब 20 से जब ज्यादा है तो आंसरवा क्या होगा, 0.50 से ज्यादा होगा थोड़ा सा। अब बताओ 0.50 से थोड़ा सा ज्यादा होगा तो क्या 50 और 60 के बीच में नहीं होगा? यही तो पूछ रहा है, आंसर मार दो बी में, ठीक है। <laughs> चलिए आगे बढ़े। लो भाई सवाल संख्या 104 आप सारे विद्यार्थियों के सामने है, सब लोग ध्यान दीजिए, लीजिए। 104 नंबर सवाल, निम्नलिखित संख्याओं में से कौन संख्या अपरिमेय है? देखो अपरिमेय का मतलब क्या होता है, मैं फिर से बोल रहा हूं, रूट वाली। क्या? रूट वाली, रूट वाली संख्या को हम अपरिमेय संख्या बोलते हैं, याद रखना। अब देखो भाई यहां पर जो रूट में रह जाएगा वही अपरिमेय है। तो देखो 64 का घनमूल कितना होता है जी? 4 होता है। 64 का वर्गमूल कितना होता है? 8 होता है। देखो ये सब रूट से बाहर निकल गया तो परिमेय है, परिमेय है। आ देखो ये निकलेगा जी? नहीं निकलेगा। अच्छा ई निकल जाएगा, दो को तनी गुना करो छह बार, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस दूना चौसठ, तो इसका मान हो जाएगा दो, है ना। तो ये सर कैसे हो गया? तो देखो इसको तनी सोल्व कर दे रहे हैं। चौसठ रूटवा के अंदर है, उसको दो के पावर छह लिख सकते हैं। आ देखो क्यूब रूट ऑफ सिक्स है, क्यूब रूट ऑफ सिक्स है, वन बाई सिक्स कट गया, उठाइए दो आपका हो गया। तो देखो ये दो है, यहाँ चार है और यहाँ आठ है, तो क्या ये रूट से पूरा पूरा बाहर निकला? नहीं निकला, नहीं निकला। तो यही आपका क्या होगा, अपरिमेय आंसर हो गया आपका डी नंबर। लो भाई 105 नंबर सवाल पे आ जाओ। कहता है निम्नलिखित में से कौन सी एक प्रमेय संख्या है, कौन सी प्रमेय संख्या है आपको बताना है। प्रमेय संख्या का मतलब क्या है, जो रूट से बाहर हो जाए, रूट से बाहर हो जाए, तो आंसर बी, बी क्यों? क्योंकि आठ का क्यूब रूट दो होता है। देखो रूट से बाहर है, रूट से बाहर हो गया जी। और प्रमेय संख्या का मतलब जो रूट से स्वतंत्र हो जाए, बाकी न ई रूट से बाहर जाएगा, नहीं जाएगा, नहीं जाएगा, तो आंसर कौन होगा, बी आपका होगा।
क्लियर है? चलो, जो सबका ठंडा हो रहा है हमको देखने में प्रतीत हो रहा है ऐसा, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए। 105 तक है, चलो ठीक है। तो आ, 100 कितने तक, 5 तक मैंने कराया है, 105 तक मैंने कराया है, आप ये बात जान लो, ठीक है। और देखिए यहां पर आ, जैसे कुछ विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्हें रियल में ये चीज की आवश्यकता है, जैसे मैंने पता है मैथमेटिक्स का मैंने टेस्ट सीरीज जो है ला रखा है, हर दिन हम 20 सवाल डेली कराते हैं भाई, 20 सवाल हम डेली कराते हैं और उसका डिस्कशन भी कराते हैं, टेस्ट भी लेते हैं अलग अलग चैप्टर से। तो आप सारे के सारे विद्यार्थी चाहे तो ये मैथमेटिक्स की प्रैक्टिस सेट बैच में जुड़ सकते हैं। आपका सात बजे शाम में टाइमिंग है और 111 इसमें आप पेड करके जुड़ सकते हैं, बहुत फायदा होगा टेस्ट सीरीज में आपको जुड़ने से, ठीक है। दूसरी नंबर चीज, अगर आपके कोई संपर्क में आपके अगल बगल पड़ोसी में अगर बिगिनर स्टूडेंट हैं जिनको रियल में कह सकते हैं मैथमेटिक्स की एक अच्छा लेवल की पढ़ाई करनी है सारे एग्जाम को देखते हुए, तो ये फाउंडेशन बैच मैंने ला रखा है अर्थमेटिक का, नौ सौ निन्यानवे अभी ऑफर प्राइस है इसमें चल रहा है, टाइमिंग सुबह का नौ बजे आपका है। बहुत सारे विद्यार्थियों से आपने सुना सर एडवांस मैथ बड़ा वीक है यार, तो एडवांस मैथ के लिए मैंने जीरो टू हाई लेवल एक बैच ला रखी है। आप सारे विद्यार्थी जरूर इस एडवांस बैच बैच में जुड़िए और ये सारे एग्जाम के लिए SSC, pre mains, railway, banking, कोई भी स्टेट लेवल, सारे एग्जाम के लिए आपका बेस्ट बैच होगा और बहुत ही मिनिमम प्राइस तीन सौ इक्यावन मैंने रखा है। तो आप सारे विद्यार्थी, ये एडवांस मैथ पेड बैच है, अर्थमेटिक का ऑनलाइन है और टेस्ट सीरीज का है। आप लोग जरूर सारे अपने मित्र को बताइए और जिन्हें जिस चीज की आवश्यकता हो वो हमारे साथ जुड़ सकते हैं। ankush sir ऑफिशियल अपना एप्लीकेशन है, प्ले स्टोर पे मिलेगा, सर्च करिएगा तो, और इसको डाउनलोड करके इसी के अंदर ये सारी क्लासेज चलेंगी पेड आपका, ठीक है। और किसी भी तरह की प्रॉब्लम हो आप हमारे साथ कॉल पे बात कर सकते हैं और अपनी समस्या का समाधान पा सकते हैं। चलिए तो आगे बढ़ते हैं और आज के क्लास को हम यहीं पे रखते हैं और ऐसा उम्मीद करते हैं कि आप सारे विद्यार्थी को बेहद पसंद आया होगा। देखो यार, फिर से एक बार बोल रहे हैं कि कल सुबह में साढ़े सात बजे रीजनिंग की क्लास चलेगी और हर दिन रात में साढ़े आठ बजे मैथ की क्लास लगती है। आप सारे विद्यार्थी जो है रेगुलर रहिए, रेगुलर रहिए, मैं बार बार ये चीज बोल रहा हूं, है ना, तो उसमें आपको भी क्या होगा, फायदा आपका होगा, ठीक है। आंसर दीजिए, नहीं भाई आंसर नहीं मिलेगा, मेरा अपना एक अलग सिद्धांत है, पीडीएफ में आंसर नहीं मिलेगा। अब यहां पर सॉल्यूशन दे ही रहे हैं, कौन कहेगा सॉल्यूशन दे दीजिए, सब लिखिए के दे दे, गलत बात है। मैथमेटिक्स का आंसर का कोई मतलब नहीं है, जब तक आप चीज को समझिएगा नहीं तब तक आंसर से कुछ होने वाला नहीं है। तो जैसा मैं पीडीएफ क्वेश्चंस का दे रहा हूं वैसा ही आपको मिलेगा, बाकी बुक अपना रखो और सॉल्यूशन तो देखिए लिए तो आंसर का क्या मतलब है, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं और आज की क्लास को यहीं पर रखते हैं और मिलेंगे जस्ट हम कल कितने बजे, साढ़े आठ बजे। कल सारे विद्यार्थी दो दो चार विद्यार्थी को और बढ़ा के लाना, ठीक है। धन्यवाद, बाय, गुड नाइट, शुभरात्रि, लव यू।